हाँ जी दोस्तों, कैसे हो? गुड मॉर्निंग। चलो जी, आज बात किसकी करेंगे? आज बात करेंगे money market. Sir money market मतलब कौन सा चैप्टर है हमारे न्यू सिलेबस का? तो मेरी बात अब अच्छे से समझना। जो नया स्टडी मटेरियल आया है उसमें दो चीज़ें स्पेशल हैं। पहला तो क्वेश्चंस ऐड हुए हैं, वो क्वेश्चंस कहीं भी बाहर से नहीं है, वो ओल्ड सिलेबस के प्रैक्टिस मैनुअल के जितने क्वेश्चंस थे वो न्यू सिलेबस के स्टडी मटेरियल में डाल दिए गए हैं, सब कुछ समान। और सर वो क्वेश्चंस के आपने ऑलरेडी करवाया है, हाँ जी चिंता ना करें, बिल्कुल ऑलरेडी सब कुछ जुड़ा हुआ है उसमें, आपको कुछ नहीं करना है। हाँ लेकिन जब एक, एक चैप्टर है सिक्योरिटी वैल्यूएशन, उसके लास्ट में, लास्ट पेज में उन्होंने एक टॉपिक डाल रखा है मनी मार्केट। पहले नहीं था, इसी attempt के लिए आया है, इसी attempt से आया है, ऐसा समझ लीजिए। तो ऐसा लगता है कि उसके क्वेश्चंस आ सकते हैं, पर सर वो क्वेश्चन, वो जो चैप्टर था वो पहले से है? हाँ जी पहले से था, ओल्ड सिलेबस के, ओल्ड सिलेबस में था, और ओल्ड सिलेबस का वही चैप्टर उठाकर, मनी मार्केट उठाकर न्यू सिलेबस के सिक्योरिटी वैल्यूएशन के लास्ट में डाल दिया गया था। टोटल चैप्टर सर कितना टाइम का? अगर मैं कहूँ टोटल ये टॉपिक एक घंटे से ज़्यादा का नहीं है, बिल्कुल आसान। और क्वेश्चंस, क्वेश्चंस ऐसे हैं कि जिनका सिक्योरिटी वैल्यूएशन हो चुका है वो तो आराम से बना लेगा, कुछ है ही नहीं है। इट मीन्स ये टॉपिक क्यों डाला गया। और सुनो, इसका जो थ्योरी है मनी मार्केट, वो तो ट्वेल्थ आपका बिजनेस एक सब्जेक्ट हुआ करता था या है अभी भी, उस बिजनेस में ये कैपिटल मार्केट, मनी मार्केट ये ऑलरेडी अब पढ़ा हुआ, आपके लेवल का तो है नहीं, पता नहीं आईसीएआई ने क्यों डाल रखा है। खैर हमारी ड्यूटी है कि हम इसे कंप्लीट करें। थ्योरी पार्ट पे मैं बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा सर, क्योंकि थ्योरी जो आने की उम्मीद है वो स्टार्टअप फाइनेंस, सिक्योरिटाइजेशन, इन सब से ही आने की उम्मीद है। यहाँ से थ्योरी आने की उम्मीद कम है। एक हल्का हल्का आइडिया दे दूंगा क्योंकि आपको ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। मेरी जिम्मेदारी है कि जितने क्वेश्चंस आईसीएआई ने डाल रखा है वो सारे क्वेश्चंस आपको कवर करवा देना, दैट्स इट. इसलिए आज मैं यहाँ हूँ इस टॉपिक के लिए। ठीक है सर, चैप्टर का नाम क्या है? Money market.
चैप्टर का तो नाम नहीं है, ये टॉपिक है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में डाल रखा है, हम इसको अलग से पढ़ रहे हैं बस, और कुछ नहीं। चलो जी, हालांकि ये छोटी ये ये चीज़ें बचपन वाली चीज़ें अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, पर क्या करें, मजबूरी है, सुनना ध्यान से। किसी भी कंपनी को, कंपनी बोलूँ तो चलेगा, हाँ, पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो पैसों की का अरेंजमेंट कहाँ से किया जा सकता है? सर पैसों का अरेंजमेंट एक तो हम शेयर्स इश्यू कर सकते हैं, यस। तो शेयर्स से जो पैसों का अरेंजमेंट किया, ये मेरे लिए लॉन्ग टर्म है कि short term? Long term. Long term के लिए किया ना, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप पैसों की व्यवस्था कर रहे हो, अरेंजमेंट कर रहे हो, तो इसे बोला जाता है कैपिटल मार्केट। अच्छा, और कहाँ से डिबेंचर्स इश्यू कर सकते हैं, ये भी क्या है, capital market. Preference share issue कर सकते हैं, कैपिटल मार्केट। सर बैंक से लोन ले सकते हैं, तो ये कैपिटल मार्केट है कि मनी मार्केट, ये दोनों ही हो सकता है। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए ले रहे हैं तो ये मनी मार्केट में आ जाएगा, लेकिन ये पूरी तरह से मनी मार्केट नहीं है, मैं मनी मार्केट की वजह से मैं बात करूंगा। बैंक वाली की तो बात छोड़ दीजिए, बैंक पे आराम से बात करूंगा। शेयर्स इश्यू कर रहे हो, प्रेफरेंस शेयर इश्यू कर रहे हो, डिबेंचर इश्यू कर रहे हो, पैसों का अरेंजमेंट लॉन्ग टर्म के लिए कर रहे हो, तो ये कैपिटल मार्केट में आता है। मनी मार्केट क्या होता है, पैसों का अरेंजमेंट शॉर्ट टर्म के लिए कर रहा है तो ये है आपका मनी मार्केट। तो ठीक है सर, तो शॉर्ट टर्म के लिए बैंक पै, कंपनी पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करे, सवाल बस इतना है। सर बैंक से, वर्किंग कैपिटल। बेटे इसके अतिरिक्त और कुछ, तो अब सारी बातें मेरी ध्यान से सुनना। मनी मार्केट में साढ़े जो भी होगा, मनी मार्केट में जो डील होगा, जो प्लेयर्स होंगे मनी मार्केट के, सब पूंजीपति लोग रहेंगे। सर पूंजीपति लोग मतलब पैसे वाले। मनी मार्केट जो मार्केट, मार्केट ही समझ लीजिए, मार्केट में एक ऐसा मार्केट जिसमें मनी का डील होता है, फाइनेंशियल मार्केट। तो मनी मार्केट में जो डील होता है, डील वो कौन लोग करते हैं? वो बड़े-बड़े प्लेयर्स करते हैं, बैंक्स करती है, बैंक्स के अलावा गवर्नमेंट भी डील करती है। सर इसके अलावा कौन डील करते हैं? बड़ी-बड़ी कंपनी जिनका नेटवर्थ एक लिमिट, एक कुछ लिमिट है उससे ज़्यादा है, वही लोग इसमें डील करते हैं, बाकी लोग डील नहीं करते। सर हमारे जैसे लोग, हम कभी भी म्यूचुअल फंड ये मनी मार्केट में आ सकते हैं, लेकिन हम लोग मनी मार्केट में नहीं आ सकते, क्योंकि इनका जब इंस्ट्रूमेंट आपको खरीदना होता है, बहुत सारी चीज़ें मैं बात करूंगा, कॉमर्शियल पेपर वगैरह वगैरह, तो इसमें बहुत भारी अमाउंट लगाना होता है। शॉर्ट टर्म के लिए होता है, एक साल से कम के लिए, पहली बात समझ लीजिए।
मनी मार्केट शॉर्ट टर्म के लिए होता है, एक साल से कम, तीन सौ चौंसठ दिन या उससे कम के लिए, ठीक है। ठीक है सर, शॉर्ट टर्म पैसों की व्यवस्था करना है या शॉर्ट आपको मनी मार्केट में जाना पड़ेगा, ठीक है। और मनी मार्केट में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो और हम कर सकते हैं क्या, तो भी हम लोग नहीं कर सकते, यहाँ भी बड़े-बड़े लोग ही इन्वेस्टमेंट करते हैं। मैं डिटेल में डिस्कशन करूँगा, पहले बात कर लेते हैं। फाइनेंशियल मार्केट दो टाइप का होता है। सर आप बोल रहे थे थ्योरी नहीं पढ़ाएँगे, बेटे ओवरव्यू दे रहा हूँ बस, और कुछ नहीं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा। फाइनेंशियल मार्केट दो टाइप के होते हैं, एक जो मुझे नहीं पढ़ाना है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है सर कैपिटल मार्केट, और दूसरे का नाम क्या है, मनी मार्केट। कैपिटल मार्केट का मतलब बोलो लॉन्ग टर्म, इसमें तो कोई शक ही नहीं। और सर मनी मार्केट का शॉर्ट टर्म। क्या इसमें पब्लिक इन्वॉल्व है? यस, बड़े सारे लोग। इसमें पब्लिक उतना इन्वॉल्व नहीं होते हैं। इसमें F F I, F I I, financial institutions की बात कर सकते हो, या फिर आप बैंक्स की बात कर सकते हो, या फिर आप म्यूचुअल फंड्स की बात कर सकते हो, या बड़ी-बड़ी कंपनी की बात कर सकते हो, वो लोग प्लेयर्स होते हैं, ठीक है। अच्छा सर, ये इसको कौन रेगुलेट करता होगा? कैपिटल मार्केट शेयर्स, क्या इसमें आम जनता इन्वॉल्व है? यस। और पब्लिक का पैसा, क्योंकि इसमें लेन देन स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होता है, तो कोई शक की बात नहीं, इसको कौन रेगुलेट करता होगा? सेबी। और सर इसको कौन रेगुलेट करता होगा? सर इसको रेगुलेट करता होगा, क्योंकि पैसा तो है बीच में इन्वॉल्व, तो इसको करता है reserve bank of India, RBI. अच्छा सर, ये लॉन्ग टर्म के लिए, ये शॉर्ट टर्म के लिए। इसमें क्या आ सकते हैं सर? इसमें आ सकते हैं सर, अंतर आता है क्या? नहीं ना बेटे, वो तो अब बस वो, अब स्टार्ट करूँ तो कैसे करूँ चैप्टर। इसमें पैसों का अरेंजमेंट हो सकता है शेयर्स के थ्रू, डिबेंचर्स के थ्रू, और क्या हो गया सब प्रेफरेंस शेयर्स के थ्रू। और इसमें डील किसमें होती है? अब ये इंपॉर्टेंट है, कॉल मनी। अच्छा, कॉल मनी, नोटिस मनी मैं डिटेल में समझाऊंगा। और सर कैसे हो सकता है? कॉमर्शियल पेपर, और क्या हो सकता है सर? ट्रेजरी बिल एक्सेट्रा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं पढ़ने के लिए। मैंने कहा ना मैं सिर्फ ओवरव्यू दूंगा, मैं नहीं पढ़ाऊंगा। एक, एक पेज में ख़त्म कर दिया गया है और ये है ही नहीं है यार, ये ट्वेल्थ लेवल का जो मैं यहाँ क्या पढ़ाऊँ। ठीक ठीक है सर। सर आप बोल रहे थे बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हो गए। पहली बात मनी मार्केट की बात अब आप अच्छे से समझ लेना। दो टारगेट है, एक तो थोड़ा बहुत हल्का नॉलेज हो जाए क्योंकि ऑलरेडी ट्वेल्थ में डिटेल में पढ़ रखा, यहाँ मैं थोड़ा सा नॉलेज दे दूंगा, याद दिलाऊंगा बस। दूसरा सवाल बस मुद्दे की बात है, हमें क्वेश्चंस कैसे आएंगे, क्या है, बस क्वेश्चंस, और टारगेट हमारा क्वेश्चंस ही रहेगा। तो मैं पहले क्या करूं, इन सब चीज़ों के विषय में थोड़ा-थोड़ा समझा दूं, थोड़ा-थोड़ा, और बता दूं कि भाई क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं, क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं, क्वेश्चन कैसे है हमारी बुक में। ठीक है सर, दो बातें मान के चलना कि मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट जो भी होगी, ये मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स हैं, तो ये शॉर्ट टर्म के लिए हो गया, मतलब सर मतलब ये है कि तीन सौ चौंसठ दिन या उससे कम के लिए इश्यू हो गए, मैक्स एक साल से कम के लिए ऐसा बोलता हूँ। ठीक है सर, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये मानना कि इसमें बड़े-बड़े लोग ही इन्वॉल्व रहेंगे, ये बार-बार मैं आपसे चीज़, ये चीज़ बोल रहा हूँ। ठीक है सर, तो चले ये मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट की एक एक चीज़ पढ़े तो ज़्यादा अच्छा है। तो पहले क्या बात हमको समझ में आ गया, the instrument of money market और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। एक तो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, ठीक है, मतलब एक साल से कम के लिए इश्यू होते हैं। दूसरा बहुत भारी भरकम अमाउंट ऐसा है कि आपको मनी मार्केट में पैसा लगाना, आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म के लिए तो भाई साहब बहुत पैसा चाहिए। आप सोच रहे हो कि दस बीस पचास हज़ार सौ एक लाख हमारे पास है, चलो यार मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट खरीदते तो नहीं खरीद पाओगे आपके ब-, सर टी बिल तो खरीद सकते, कहाँ बेटे टी बिल कैसे खरीदोगे? आप नहीं खरीदते हो ट्रेजरी बिल, हाँ हालांकि आपने पढ़ा है और मैंने सिक्योरिटी वैल्यूएशन में T bill rate, T bill rate वो बस समझाऊंगा, लेकिन मैं आपसे बस बोलता हूँ कि टी बिल भी ऑक्शन होता है। खैर मैं फिर वापस टी बिल पे आके मैं आपसे कह रहा हूँ कि बड़े-बड़े लोग इन्वॉल्व होके पैसा लगाना है तो, अ, आप भी लाखों में पैसा लगाओगे तब। अच्छा सर, मतलब लार्ज वॉल्यूम होता। डीरेगुलेटेड इंटरेस्ट रेट्स की तो कहानी अलग है भाई, क्योंकि मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है, एक बात अच्छे समझना, जैसे जीरो कूपन बॉन्ड्स होता था ना, याद है जीरो कूपन बॉन्ड्स? हाँ सर, इश्यू होता था डिस्काउंट पे, रिडीम्ड होता था एट पार, पूरा मनी मार्केट यही चलेगा। Issued at discount, redeemed at par, और पूछेगा यील्ड, और हम एक्सपर्ट यील्ड निकालने में तो हम एक्सपर्ट है यार। करंट यील्ड बोल दो, जीएचसीबी में तो करंट यील्ड और वाईटीएम सब एक जैसा ही होता है। अच्छा, तो वही पूछने वाला, issued at discount, redeemable at par, ठीक है सर। इसलिए यहाँ डीरेगुलेटेड इंटरेस्ट रेट बोला है। लिक्विड सर, हाईली लिक्विड होते हैं कि मीन्स इस इन इंस्ट्रूमेंट को ट्रांसफर नेगोशिएबल है, सीधी सी बात है, आप किसी और को ट्रांसफर कर सकते हो और कम समय के लिए, तो लिक्विडिटी तो कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि आपका पैसा लॉन्ग टर्म के लिए रिस्क भी कम है, देखा जाए तो रिस्क भी कम है इसमें, ठीक है। लिक्विड आपको समझता मैं ज़्यादा, दे आर सेफ इन्वेस्टमेंट, क्योंकि जहां आप पैसा लगा रहे हो वो भी बड़े-बड़े लोग हैं, उनका फाइनेंशियल स्ट्रेंथ बहुत अच्छा होगा तभी। सिंपल सी बात है, आना नहीं है, बस ऐसा पढ़ा दिया। हाँ, अब बात करते हैं मनी मार्केट, कॉल मनी। दो चीज़ें हैं, ये थोड़ा-थोड़ा ओवरव्यू दूंगा इसका क्योंकि आपका टाइम इंपॉर्टेंट है। एक तो शब्द मिलेगा आपको कॉल मनी और एक शब्द मिलेगा नोटिस मनी। एक बात समझ लेना कि यहाँ बस बैंक बैंक आपस में खेलेंगे। सर बैंकिंग हमने पढ़ा हुआ है, उसमें हम पढ़ते थे बैलेंस शीट का शेड्यूल और उसमें लिखा रहता था मनी एट कॉल। हाँ वही वाला है कॉल मनी। अगर किसी बैंक को, क्योंकि बैंक को पैसे तो लगते ही यार, बहुत सारे लोग लोन लेने के लिए आते, बहुत सारे लोग विड्रॉल के लिए आते हैं। अगर ऐसा आए, म-, ऐसा हुआ कि बहुत सारे लोग विड्रॉ करना चाहते हैं, ऐसा हुआ भगवान, अगर ऐसा हो तो पैसों का अरेंजमेंट तुरंत की तुरंत कहाँ से हो सकता है? आरबीआई से। आरबीआई कहाँ बेटे? आरबीआई थोड़ी नहीं जाओगे आप रिजर्व। हालांकि आप एसएलआर और सीआरआर अगर आपने मेंटेन किया है तो आप आरबीआई से मांग सकते हो पैसे, आरबीआई आपकी मदद करेगा। लेकिन आरबीआई के लिए क्या आपको वहां जाना पड़ेगा? आरबीआई नहीं, वो दूसरी बैंक को बोल सकता है। दूसरी बैंक से हम पैसे ले सकते हैं और हम ये बोल सकते हैं कि हम कल वापस कर देंगे भैया, दिस इज कॉल मनी। हालांकि इस पर इंटरेस्ट चार्ज होता है, कॉल मनी आपको आता है यार। या फिर हमको सीआरआर मेंटेन करना है और आज उसके लिए हमें पैसे, सीआरआर नहीं समझाऊंगा, कसम से बोल रहा हूँ, ऐसी चीज़ें मत पूछना। सीआरआर मेंटेन करना, एसएलआर मेंटेन करना, पैसे चाहिए तो पैसे कहाँ से आएंगे?
और आज ज़रूरत है, हमारा मेंटेन नहीं हो रहा है, तो भाई किसी और से ले लो, दूसरे बैंक से, दूसरे बैंक को अगले दिन वापस कर देना। This is call money. Call का मनी का मतलब होता है अगर बैंक को पैसों का ज़रूरत पड़ रहा है तो वो एक दिन के लिए पैसे ले सकता है दूसरी बैंक से, जैसे बैंकों का आपस में लेन देन, या कोई कंपनी और पब्लिक तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। लेकिन अगर आपको एक से ज़्यादा दिन की ज़रूरत है, दो दिन से चौदह दिन तक, फोर्टीन डेज, तो ऐसे मनी कि मैं बैंक के पास गया, मैंने कहा मुझे दो दिन एक दिन के लिए नहीं चाहिए भाई, मुझे चार पाँच दिन के लिए चाहिए, तो वो पैसा मिलेगा, लेकिन उसको कॉल मनी नाम नहीं दिया जाता, उसको नाम दिया जाता नोटिस मनी, बस और कुछ नहीं। ठीक है सर, तो आ, मैं पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ूँगा। ये सर ये कहाँ से उठाया गया? आपके स्टडी मटेरियल से। एक बात समझ लो, यहाँ बात किसकी हो रही है? सिर्फ शेड्यूल्ड कॉमर्शियल, शेड्यूल समझते हो ना, शेड्यूल बैंक समझते होगे, ठीक है। शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक की बात हो रही है, ठीक है। और जो होता है बोरो, आप ओवरनाइट करते हो, मतलब एक दिन के लिए, या फिर आप फोर्टीन डेज के लिए, आप उसको नोटिस बोल सकते हो। नोटिस मनी मार्केट में क्या होता है, पीरियड दो दिन से चौदह दिन तक होता है, और बस आगे बाकी कुछ मुझे और नहीं समझाना। तो ये भी एक इंस्ट्रूमेंट है, पैसों का अरेंजमेंट शॉर्ट टर्म के लिए, पर आप नहीं, कंपनी भी नहीं, फर्म भी नहीं, कौन? बैंक, ठीक है। दूसरा ट्रेजरी बिल तो अभी नहीं समझेंगे, दूसरा ये समझ लीजिए सर्टिफिकेट्स ऑफ डिपॉजिट क्या होता है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स पहले ये समझा देता हूँ ज़्यादा अच्छा। अब सुनना ध्यान से। बैंक, ठीक है सर, और ये कौन है सर? ये है पब्लिक, आप इनको कस्टमर्स भी बोल सकते हो, पब्लिक। और बहुत सारे लोग लोन के लिए आ गए बैंक के पास, हमें लोन चाहिए, लोन चाहिए, लोन चाहिए, लोन चाहिए, लोन चाहिए, बहुत सारे लोग। अब इन लोगों को लोन देना है, बैंक को लोन किसे देना? पब्लिक को। बैंक के पास जितना पैसा रहा होगा लोन दिया, इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा डिमांड है लोन की, क्या किया जाए? तो सर बैंक क्या इश्यू करेगा? सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट। फिर बोलेगा पूंजी पूंजी पूंजीपति लोगों से, सर कौन? अनिल अंबा सर, अडानी अंबानी, हाँ ऐसे ही पूंजीपति लोग, हमें पैसे चाहिए, आपके पास अगर सरप्लस फंड है तो आप दे दीजिए हमें, आप डिपॉजिट कीजिए। और ये जो सर, ये जो डिपॉजिट करने वाले होते हैं ये कौन होते हैं?
बल्क डिपॉजिटर्स होते हैं, बल्क में पैसा जमा करते हैं और बदले में हम आपको सर्टिफिकेट दे देंगे जिसका नाम होगा certificate of deposits. Sir bank में तो वैसे भी वो लोग जमा कर रहे हैं, नहीं बेटे यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा रहेगा। इट मीन्स ये लोग क्या करेंगे, बैंक क्या करेगी, बैंक बड़े बड़े लोगों से, जिस पैसे वाले लोगों से यहाँ डिपॉजिट एक्सेप्ट करेगी, एक्सेस, और वो भी डिपॉजिट ऐसा नहीं है कि दो लाख रुपया, अ, करोड़ों में, और बदले में जो इनको इश्यू किया जाएगा इसे बोला जाएगा सर्टिफिकेट ऑफ सीडीज बोलते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। बस यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, जनरली जो जमा करना एफडी टाइप का ही है, बस इतना समझ लीजिए कि यहाँ आप जमा नहीं कर रहे हो, यहाँ बड़े लोग जमा कर रहे हो, ठीक है। बस यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट जनरली ज़्यादा होता है। और ये वाला जो लोन एक्सेप्ट किया ये इधर पब्लिक में बांट दिया, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। हमें क्या आना है बेटे, हमें कुछ नहीं आना, हमें बस ये आएगा कि यार, और ये भी इश्यू कैसे होता है डिस्काउंट पे, कि यार इतना जमा किया और ये सारी चीज़ें हैं कि यार इश्यूड एट डिस्काउंट, मतलब सर बैंक आपसे क्या बोलेगी, बैंक ये बोलेगी कि सुनो अभी ऐसा है कि 99 करोड़ जमा करो और 100 करोड़ रुपए रिडीम्ड हो जाएगा, बस। तो 1 करोड़ कमाए तो परसेंटेज निकालना, ये एग्जाम में आना और कुछ नहीं। सर फॉर्मूला बना दोगे कि कैसी बात कर रहे हो, final level of formula. Call money में क्या होता था, कॉल मनी में बैंक आपस में, सर्टिफिकेट डिपॉजिट में जो बैंक्स है वो डिपॉजिट एक्सेप्ट करेगा किससे, बड़े बड़े डिपॉजिटर्स से, ठीक है। तो ठीक है, टाइम पास छोड़ो, चलिए आगे। यस, तो ये दूसरा मैंने करवाया सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। इसी सीक्वेंस में पढ़ोगे तो दिक्कत नहीं होगी। पढ़ना क्या है इसको बस एक बार सुन लो, ठीक है। इसके अलावा क्या बात करते, commercial papers. Sir commercial paper क्या होता है, ये बैंक जिसको मैं बोल रहा हूँ बैंक है, पैसों की जरूरत है शॉर्ट टर्म के लिए, क्या करें, बैंक की बात छोड़ो ना यार, बैंक रखते ही नहीं है, बैंक भी हो सकता, बैंक की बात छोड़ो, अब मैं कंपनी की बात करूंगा, छोड़ो जी, ये लो जी, बैंक होता तो आरबीआई से ले लेता या दूसरी बैंक से ले लेता, ये बह ये है कंपनी, ए। पैसों ये क्या करेगा भाई, ये तो आरबीआई से ले नहीं सकता, ये क्या करेगा? पैसे चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए, स्पेशली मैं बार बार बोल रहा हूँ शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए। करे तो क्या करें सर? बैंक से वर्किंग कैपिटल लोन, हाँ इसके अलावा ऑप्शंस बोलिए ना, इसके अलावा सर, इसके अलावा बेटे एक बात मैं आपसे बोल रहा हूँ, आपको पैसों की ज़रूरत पड़ती है क्या सीधा बैंक चले जाते हो कि रिलेटिव से लेते हो? रिलेटिव से क्यों बैंक जाओगे यार? सर रिलेटिव कौन देता, पड़ोसी। भाई दस दिनों के लिए ज़रूरत है, मैं बैंक जाऊंगा क्या? मैं कहूँगा सुनो ना, घर के साइड में थोड़े से पैसे चाहिए है कि आपके पास, दो चार दिन बाद ले लेना बस, और कुछ नहीं है। तो सोचो ना बेटे, कंपनी है तो क्या सर, तो वो दूसरी कंपनी से उधार ले लेगी। बिल्कुल सही, दूसरी कंपनी से उधार लिया जा सकता है, कंपनी भी। अच्छा सर, तो सर एक बात बताओ, आज के ज़माने में कौन किसका साथ देता है? आ, आप बोल रहे दूसरी कंपनी से उधार लेंगे, तो दूसरी कंपनी से उधार तो लेंगे बेटे, लेकिन ये वाली कंपनी किसको ढूंढेगी बेटे? ये किसी को नहीं ढूंढने वाली है, ये इंटरमीडियरी के थ्रू काम करेगी। भाई एक कंपनी दूसरी कंपनी से डायरेक्ट बात नहीं करेगी, बीच में बैंक होगा, बैंक इंटरमीडियरी। अच्छा सर यस, अब सुनो काम कैसे होगा। बैंक, और बैंक इन दोनों कंपनी में डील करवाएगा। सर बदले में बैंक को क्या फ़ायदा? बैंक को मिलेगा कमीशन। अच्छा कमीशन मिलेगा, और फिर क्या होगा? फिर ये कंपनी इससे लोन ले लेगी, इसको क्या मिलेगा? लोन। पर बदले में भाई कुछ ना कुछ तो पेपर्स दीजिए, और जो पेपर इश्यू करेगी उसका नाम क्या होगा? Commercial papers. सर ये पेपर्स पे स्टाम्प ड्यूटी वगैरह सब लगेगा बेटे, स्टाम्प ड्यूटी लगेगा। अच्छा एक सर एक बात बोलो, ये कंपनी इसको लोन देने वाली है, इस कंपनी के विषय में कौन बताया? बैंक। सर ये कंपनी पैसे वापस करेगी कि नहीं करेगी? कुछ गिरवी रखेगी कि हमारे पास कुछ गिरवी नहीं रखा जाएगा? सर तो मैं कंपनी बी में कंपनी ए को क्यों लोन दूं जबकि ये कुछ पहली बात रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा कम ज़्यादा हो सकता, ठीक है सर। दूसरा क्या, दूसरा सुनोगे सर, लोन क्या होगा? सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड होगा, इसमें कोई शक की बात नहीं, अनसिक्योर्ड ही होगा। लेकिन यार हम कंपनी ए का रेटिंग चेक करेंगे, hundred percent credit rating triple A है या डबल ए है, मतलब हम हैसियत चेक करेंगे कि ये पैसे देने की स्थिति में है कि नहीं है, पास्ट रिकॉर्ड क्या है, और पास्ट रिकॉर्ड कहाँ से पता लगेगा? रेटिंग। तो इसको रेटिंग चार्ज भी देने होते हैं। यस सर, अगर मैं बोलूँ इसके खर्चे होते, कॉमर्शियल पेपर इश्यू करने के खर्चे भी होते हैं, क्या क्या लग जाता है? एक तो सर लग जाता है कमीशन, दूसरा क्या लग जाएगा? रेटिंग चार्जेस, तीसरा क्या ब्रोकरेज वगैरह, वो तो लगना लगना, उसकी बात छोड़ दीजिए। अच्छा sir, commission, rating charges, stamp duty, बहुत सारी चीज़ें, ये सब एक्सपेंसेस होते हैं, ठीक है। होते कौन से लोन है? अनसिक्योर्ड लोन। एक कंपनी दूसरी कंपनी से शॉर्ट टर्म के लिए पैसे ले सकती है with the help of a bank, और इश्यू क्या कर सकते हो? कॉमर्शियल पेपर्स। बस ये सब पढ़ लेना, काम काम की चीज़ यहाँ लिखी हुई है। पहली बात, कॉमर्शियल पेपर कैसे होते? सिक्योर्ड की अनसिक्योर्ड? अनसिक्योर्ड और नेगोशिएबल है। आपने कॉमर्शियल पेपर में बैंक बी ने किसी से लिया, वो आप उस किसी और को ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है यार। सर नेगोशिएबल का मीनिंग आप समझा रहे हो, आप सोचो, ठीक है। Issued by important high rated corporate entity, high rated, मैं फिर से बोल रहा हूँ, हाई रेटेड लिखा है, रेटिंग चार्जेस लगता है, रेटिंग चेक करोगे तभी आप इश्यू करोगे। वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट जनरली कितने दिन के लिए? सात दिन से जो एक साल के लिए। तो कमर्शियल पेपर वो भी यही, इसकी भी यही कहानी है, इश्यू हो गया डिस्काउंट पे, रिडीम्ड हो गया एट पार। इसके क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन से टोटल मिला के, ठीक है। तो बस यही बात आपको समझना। हमारे लिए काम की चीज़ क्या है? हमारे लिए काम की चीज़ है कॉमर्शियल पेपर इश्यू होते हैं डिस्काउंट पे और रिडीम्ड होते हैं एट पार। तो कितनी चीज़ मैंने आपसे बात किया, एक तो आपसे क्या क्या बात की है, एक तो कॉल मनी वाला, notice money, bank to bank, दूसरा कॉमर्शियल सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स, हल्का सा नॉलेज दिया, तीसरा कॉमर्शियल पेपर। चले सर, यस, कॉमर्शियल पेपर के अलावा और क्या है? ट्रेजरी बिल। अब सुनना ध्यान से, बैंक को शॉर्ट टर्म के लिए पैसे चाहिए, बैंक को, तो बैंक शॉर्ट टर्म के लिए पैसे कहाँ से ले सकती है सर? आरबीआई से। हालांकि वो रेपो भी होता, अगर आरबीआई से ले तो रेपो। आरबीआई के अलावा और कहाँ से? दूसरी बैंक से, जिसको आप कॉल मनी, नोटिस मनी, एक टर्म मनी भी होता है, खैर हमारे सिलेबस में नहीं है, छोड़ दो। तो बैंक चाहो तो दूसरी बैंक से भी ले सकती, बैंक चाहो तो आरबीआई से भी ले सकती है, वो मैं करवाऊंगा आपको, एक रेपो, रिवर्स रेपो वगैरह है, वो बात आगे है, टॉपिक खत्म हो जाएगा। बीच में कोई इंटरमीडिएरी नहीं होता। लेकिन अगर किसी कंपनी को शॉर्ट टर्म के लिए पैसे, तो वो क्या इश्यू कर सकती है? कॉमर्शियल पेपर दूसरी कंपनी से। बीच में इंटरमीडिएरी कौन होता है? बैंक, जिसको कमीशन वगैरह मिलता है। क्या हमारी भारत सरकार को, हमारी गवर्नमेंट को भी क्या पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है? हाँ सर, वो खुद ही तो नोट छाप, आप आम आदमी की तरह बात नहीं कर सकते कि खुद ही नोट छाप सकते तो उनको क्या पैसे की, कैसी बात करते, बेवकूफ़ी। ये तो इलेवेंथ वाला बच्चे का क्वेश्चन होता है, ठीक है। हाँ, तो अब गवर्नमेंट को पैसों की ज़रूरत है तो गवर्नमेंट पैसे ले तो कहाँ से ले, क्या किया जाए?
तो गवर्नमेंट भी पैसे उधार ले सकती है और बदले में ये कह सकती है लोगों से, लोगों से मतलब सर हमसे, बेटे आप में इतना दम नहीं है, जो बड़े-बड़े लोग हैं उनसे पैसे उधार ले सकती है गवर्नमेंट। ठीक है, गवर्नमेंट पैसे उधार ले सकती है और जब पैसे उधार लेती है तो उनको जो इश्यू किया जाता वो इश्यू किया जाता ट्रेजरी बिल। गवर्नमेंट को शॉर्ट टर्म के लिए पैसों की ज़रूरत है और ये हंड्रेड परसेंट इसमें गारंटी है कि ये रिस्क फ्री होते हैं, रिस्क होता ही नहीं है भाई इसमें। क्यों नहीं होता है रिस्क? गवर्नमेंट कैसे धोखा कर दे? ये तो प्रॉमिस करती है ना, प्रॉमिस नहीं, मैं धारक को, याद है नोट पर ऐसा लिखा रहता, मैं धारक को इतने इतने रुपए, वही कुछ है। ये प्रॉमिस है, गवर्नमेंट का प्रॉमिस है, तो फिर धोखा, जब जो नोट है ना नोट, उसमें धोखा नहीं हो सकता, इसमें कैसे हो सकता है? This is risk free treasury bill. तो भाई ऐसा है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कैसे बनाओगे सर? कोई नहीं, डब्बा तो बना ही सकता। ठीक है, ये लो, this is government of India को पैसों की ज़रूरत है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बड़ पूंजीपति बड़े बड़े लोगों को ट्रेजरी बिल इश्यू करती है। तो सर ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास इतना ही काम है कि वो ढूंढेगी सब लोगों को, कहाँ है कहाँ है बड़े बड़े लोग, बेटे वो ना काम नहीं करेगी। जैसे दो कंपनी के बीच में एक कंपनी दूसरी कंपनी को ढूंढती नहीं थी, बीच में इंटरमीडिएरी होता था बैंक, तो यहाँ भी बीच में इंटरमीडिएरी होगा और उसका नाम क्या रहेगा? बैंक। पर उसको हम बोलेंगे बैंक, गवर्नमेंट का बैंक जिसका नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इन लोगों को इश्यू किया जाएगा ट्रेजरी बिल, टी बिल। कौन इश्यू करेगा? है पैसों की जरूरत किसको है? बैंक, गवर्नमेंट को, लेकिन आरबीआई के थ्रू काम होगा। इट मीन्स ये इश्यू करेगा क्या? टी बिल, और बदले में क्या जाएगा? पैसे। ठीक, टी बिल इश्यू किया, इश्यू डिस्काउंट पे होगा बस, और कुछ नहीं। हाँ, किसके? With the help of RBI बस। और इसमें भी वही बात है, इश्यूड एट डिस्काउंट, इसका मैंने क्वेश्चन भी करवाया हूँ, बस पढ़ लोगे, बाकी तो कुछ है नहीं। शॉर्ट टर्म प्रोमिसरी नोट होता है, ये सब कहानी कैसे। हाँ, अभी आजकल जो और ऑक्शन के थ्रू होता है, ऐसे नहीं होता है कि ऑक्शन मतलब समझ रहे हो, टी बिल पे ऑक्शन, जैसे सौ रुपये रिडीमेबल वैल्यू, वैसे होता नहीं, वैसे पच्चीस हज़ार रुपये होता है, मैं सौ मान के चल रहा हूँ, पच्चीस हज़ार रुपये का एक, कम से कम पच्चीस हज़ार और उसके मल्टीपल में होता है। खैर वो हमें लिमिट विमिट से कोई मतलब नहीं है भाई, हमें कौन सा कॉम्पिटिशन एग्जाम देना। तो मैं आपसे बोल रहा हूँ सौ रुपये है भाई फेस वैल्यू, बोली लगाओ। एक ने बोला लगाया कि यार हम 98 देंगे, बदले में सौ दे देना। एक बोल रहा हम 97 देंगे, एक बोल रहा हम 96 देंगे, कौन जीता?
कौन जीता? सर ये जीत गया, क्योंकि ये 98 दे के 100 ले रहा है, तो गवर्नमेंट तो इसको सबसे पहले प्रेफरेंस देगी ना, चलो भाई इसकी बात करो, ये 2 रुपये ही कमाना चाहता और ये बोलता मैं 3 रुपये कमाऊंगा, तो इसका चलो छोड़ो हम 2 रुपये वाले से बात करेंगे। भाई गवर्नमेंट अपना फायदा देखेगा। ठीक है सर, इस तरह से काम होता। हमें क्या आता, हमें यील्ड निकालने के लिए आता, वो हम आसानी से निकाल लेंगे। This is treasury bill, और कुछ समझाने के लिए है नहीं। ट्रेजरी बिल की जो मैच्योरिटी होती है वो जनरली अभी जो चल रहा है एट प्रेजेंट 91 डेज होगा या 182 डेज होगा या 364 डेज होगा। ठीक है, आगे चले जी। यस, कॉमर्शियल बिल क्या होते हैं ये तो मुझे समझाना ही नहीं है। बिल्स ऑफ एक्सचेंज याद है? हाँ सर, एक बिल्स पेबल होता था, एक बिल्स रिसीवेबल होता था। कितने समझदार, CA final level में मुझे ये बताना पड़ रहा है तो बड़े दुख की बात है। ठीक है सर, और क्या बिल्स को आप इसके ट्रेड बिल्स बोलते थे, पर बिल्स बोल दो, जो बिल्स रिसीवेबल है उसको आप क्या डिस्काउंटिंग भी कर सकते थे? हाँ सर हाँ। और डिस्काउंटिंग के बाद वो बिल जैसे ही आपने बैंक से डिस्काउंटिंग करवा लिया वो कॉमर्शियल बिल बन गया, और सिंपल सी बात है वो शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, और कुछ नहीं है इसमें। मुझे कुछ समझाना है कि कुछ नहीं समझाना है, बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल लिखा है भाई, वो मैं क्या समझाऊंगा आपको। और एक बात है वो नेगोशिएबल होता है, ये भी आप जानते हो, आप किसी के नाम से इंडोर्स कर सकते हो। कॉमर्शियल बिल पढ़ लेना, क्वेश्चंस यहाँ से नहीं है, क्वेश्चंस कॉमर्शियल पेपर से है, क्वेश्चन ट्रेजरी बिल से है, वो हमको अच्छे से करना है, वो हमने कर लिया, रफली पढ़ लिया बस। ठीक है, तो सर क्या क्या पढ़ चुके हैं अभी तक हम? सर एक तो हल्का बहुत थोड़ा बहुत कॉल मनी, नोटिस मनी हो गया ना, हाँ बोलो, बैंक को bank, commercial certificate of deposits हो गया, पब्लिक को लोन देना यार उधर से ले लो, ठीक है। तीसरा क्या बढ़ा हमने, कॉमर्शियल पेपर्स, ये भी हो गया। चौथा क्या बढ़ा, ट्रेजरी बिल, ये भी हो गया। पांचवा क्या बढ़ा था हमने, इसके अलावा ट्रेजरी बिल के अलावा कॉमर्शियल बिल, ये भी हो गया। आगे और पढ़े क्या, और कुछ बचा, ये बचा रेपो एंड रिवर्स रेपो। अब ध्यान से समझना मेरी बात को, ये भी बैंक बैंक होता है ना, बैंक ए और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। क्या बैंक को पैसों की जरूरत पड़ सकती है? यस, मार्केट में पैसा चाहिए, पैसा है नहीं है, तो क्या कर सकती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया? बैंक को लोन दे सकती है, और जिस पर लोन देती है उसको बोलते हैं रेपो। सर पक्का? हाँ जी, पर बदले में इनको सिक्योरिटी बैंक के पास रखना होता है। सिक्योरिटी सर, सिक्योरिटी मतलब इन बैंक्स के पास बॉन्ड्स वगैरह हो गए ना, आप वो दे दीजिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को और रीपर्चेस ऑप्शन, और बोलिए साहब कि इन सिक्योरिटीज को हम आपसे वापस खरीद लेंगे। मतलब सिक्योरिटी सर गिरवी बोल दो कि लगभग वही हो गया कि ये सिक्योरिटी आपने रखा रिजर्व बैंक के पास और बोला कि इसमें मेरे पास ऑप्शन रहेगा, मैं इसको वापस खरीद सकता हूँ, और वापस खरीदने की कीमत क्या होगी, वो होगी जितना लोन मिल रहा, जितने का बेचा उसमें इंटरेस्ट जोड़ के हम वापस खरीद लेंगे। मतलब, मतलब हम क्या करेंगे, हम जब चुकाएँगे तो हम चुकाएँगे लोन अमाउंट प्लस इंटरेस्ट, और फिर हमको क्या होगा, ये सिक्योरिटी वापस मिल जाएगी, रीपर्चेस रीपेमेंट होगा तो ये सिक्योरिटी हमको वापस मिल जाएगी। दैट्स इट, बस और कुछ नहीं है। ओके, वैसे एक बात बताओ, रेपो रेट क्या होता है? सर रेपो रेट तो हमको पता है, रेपो रेट नहीं बोल रहा हूँ मैं, रेपो की बात कर रहा हूँ, मैं रेपो रेट की बात कर रहा हूँ। रेपो रेट मतलब बैंक रिजर्व बैंक से पैसे उधार लेते हैं। और रिवर्स रेपो क्या होता है, बैंक इन्वेस्ट करती है किसके पास, आरबीआई के पास। मतलब अगर मार्केट में लिक्विडिटी ज्यादा है तो बैंक इन्वेस्ट कर देती है। रेपो का मतलब समझ रहे हो, सिक्योरिटी बेचा गया, बदले में लोन लिया गया, और वापस इन सिक्योरिटी को रिपर्चेस कर देंगे और हम रीपेमेंट कर देंगे, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। Repo reverse repo, repo reverse repo rate मुझे समझाने की फिर से जरूरत नहीं है। CA final लेवल पे अगर मैं ये चीज़ समझा रहा हूँ तो मुझसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है कि मैं सी आर आर समझाऊं, एस एल आर समझाऊं, मैं रेपो समझाऊं, रिवर्स रेपो समझाऊं, तो बड़े दुख की बात है। ठीक है सर, फिर से रेपो मैं बैंक, मुझे आरबीआई से लोन लिया मैंने, जरूरत थी, this is repo rate. Reverse मैं अगर आरबीआई के पास पैसे जमा करता हूँ, बोल दो रेट ऑफ इंटरेस्ट किसका ज़्यादा रहता होगा, सोच के बताना। सर उधार लेने का ना भाई, रेपो का, रिवर्स रेपो का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता होगा। ठीक है, खा-, खैर ये क्या लिखा है वो चीज़ें मैं आपको यहाँ डिस्कस कर दिया, देखते हैं। The term repurchase agreement and reverse repurchase agreement refer to a type of transaction which money market. देखो, बाय सेलिंग सिक्योरिटी, सेल की सिक्योरिटी और एग्री कर लिए कि हम रिपर्चेस करेंगे same later a space after a specified time, generally at a specified price which typically include interest and agreed upon rate. ठीक, बस कहानी यह है कि रेपो रेट, रेपो रेट क्या है, पहला यहाँ पॉइंट नंबर ए में रेपो रेट क्या है ये लिखना है, ये कोई लिखने वाली बात नहीं है। आरबीआई कॉमर्शियल बैंक को शॉर्ट पीरियड के लिए जो लोन देता है उसको क्या बोलते हैं, repo rate. Against government security, ये इंपॉर्टेंट है। अगेंस्ट गवर्नमेंट सिक्योरिटी मतलब समझ रहे हो सर, ये जो सिक्योरिटी होगी ये कौन सी होगी, गवर्नमेंट होगी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सिक्योरिटी होगी, ठीक है। अच्छा, on the other hand reverse repo is rate which commercial bank lend to RBI, ठीक है। बाकी आप पढ़ लोगे। और लिखा repo rate is comparative high and, ठीक है। पर्पज ऑफ रेपो डेफिशिएंसी, पैसों है ही नहीं है मार्केट में, पैसा नहीं है तो भैया आरबीआई से लो और पैसा बांटो, ठीक। ये सब कहानी वहानी लिखी है तो ये आप पढ़ लोगे। रेपो और रिवर्स रेपो मैं आपको नहीं समझा रहा हूँ, ठीक है जी। तो बस यही कुछ कुछ है, सब कुछ पढ़ा दिया भाई, और कुछ पढ़ा क्या दिया, समझा दिया हूँ, बाकी तो आप पढ़ लेना, चांसेस बहुत ही कम है। तो सर ख़त्म करें, हाँ, लेकिन क्वेश्चंस बाकी है। और सर क्वेश्चंस कैसे आएंगे, कुछ नहीं आएंगे भाई, प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए आएंगे क्वेश्चंस ऐसे आएंगे, कोई एग्जांपल नहीं करवाना, एग्जांपल में टाइम क्यों खराब करे, क्योंकि सिक्योरिटी वैल्यूएशन डिटेल में पढ़ रखा है। तो एक काम करते हैं, क्वेश्चंस बनाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन बना रहा हूँ, जितने क्वेश्चन बनाना उतने ही बनाना, कोई होमवर्क नहीं है, ठीक है। ठीक है सर, क्वेश्चंस बनाते हैं, बाकी थ्योरी एक बार देख लेना, मुझे नहीं लगता कि इंपॉर्टेंट है ये। सीरियसली बताऊँ, ट्वेल्थ क्लास का जो बिजनेस पढ़ा ना जिस बच्चा, वो बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको समझा सकता है, जरूरत नहीं है समझने की भाई, टाइम ही नहीं है इतना। फॉरेक्स पढ़े, डेरिवेटिव पढ़े कि ये पढ़े, ठीक। बनाए क्वेश्चंस, यस हाँ जी, थ्योरी कंप्लीट हुई। अब क्वेश्चंस, क्वेश्चंस ज़्यादा बड़े नहीं हैं और इसमें से काफ़ी अगर आपका ना, मैं फिर से बोल रहा हूँ, सिक्योरिटी वैल्यूएशन का पार्ट लिया है, अगर आपका पहले से सिक्योरिटी वैल्यूएशन किया हुआ है अच्छे से, तो ये तो बच्चा है यार, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो सर क्वेश्चन देखिए कि यस, ये पहला क्वेश्चन। और सुनो, ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी कहाँ करवा चुका हूँ, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में ऑलरेडी करवा दिया हूँ, पर है ये मनी मार्केट का क्वेश्चन, ठीक है। देखते हैं क्या है। लिखा RBI, reserve bank of India, RBI issue करती है किसके बिहाफ पर, गवर्नमेंट। 91 डे टी बिल और फेस वैल्यू रुपीज हंड्रेड। एक बात तो पक्की है, क्या चीज, कि हम ये मानते हैं, मानते क्या, टी बिल जो है इश्यू होता है डिस्काउंट पे, और यील्ड कितना दे रखा है, सिक्स परसेंट, हमेशा कुछ ना दिया है तो पर एनम यील्ड है six percent per annum. What is the issue price?
सीधी सीधी बात है, छः परसेंट पर एनम है तो डिस्काउंटिंग फैक्टर निकालते six percent ninety one days का फैक्टर और हंड्रेड का प्रेजेंट वैल्यू निकाल दो कि आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल तरीका, जैसे बॉन्ड में करते थे ना, एक्चुअली हम बॉन्ड में क्या करते थे, zero Z C B zero coupon bond, तो फ्यूचर में जो मिलेगा वो हमें कितना मिलेगा, सौ रुपये नाइन्टी वन, उसका प्रेजेंट वैल्यू डिस्काउंटिंग कितने परसेंट की, छः परसेंट पर एनम है, तो नाइन्टी वन डेज का फैक्टर ले लेंगे। देखा जाए तो बिल्कुल सिंपल है। आ, सर कहना क्या चाहते हो फिर से बोलो बेटे। देखो हमें क्या निकालना, हमें निकालना calculation of issue price, calculation of issue price of treasury bill. मैं आपसे ये बोल रहा हूँ सीधा सीधा मेथड नंबर वन करके लिख दूँ तो चलेगा क्या? ठीक है सर, चल जाएगा। मेथड नंबर वन मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि सबसे पहले डिस्काउंटिंग फैक्टर निकालता, फैक्टर का मतलब वो डिवाइड वाला निकाल लेते हैं, डिस्काउंटिंग रेट तो सिक्स परसेंट है, तो सिक्स परसेंट है तो पॉइंट जीरो सिक्स भी कर सकते हैं, point zero six into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ ले रहे हैं, प्लस वन कर देंगे तो फैक्टर आ जाएगा। Point zero six into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ प्लस वन, तो वन पॉइंट ज़ीरो फोर नहीं zero one, zero one four nine five eight eight nine, और कितना बड़ा फैक्टर लूँगा, ठीक है। और अब क्या जाएगा, इश्यू प्राइस ऑफ बॉन्ड या issue price of T bill, issue price of T bill rupees hundred face value divided by one point zero one four nine five eight nine, तो hundred divided by one point zero one four nine five eight nine, answer आ गया rupees ninety five point two seven five. That's it.
तो देखा जाए तो बिल्कुल सिंपल, 91 डेज का फैक्टर निकाला और point zero six into ninety one divided by three sixty five point sorry point zero point zero six into ninety one divided by three sixty five plus one M plus में डाल दिया। एग्जैक्ट मैं आंसर बताना चाहता हूँ, hundred divided by M R C equal to, ओहो कैलकुलेशन मिस्टेक कैसे हो गया सर जी। यहाँ कितना आ रहा है, यहाँ रहा ninety eight point five two six, hundred divided by one point zero one four nine five eight nine, ninety eight point five two six. ठीक है, कैलकुलेशन मिस्टेक हुआ था, ठीक ठीक है, सिंपल ये तरीका। सर दूसरा तरीका क्या है, ये जो आपका है ये आईसीएआई के हिसाब से, मतलब मेथड नंबर टू, और आईसीएआई ने ये फॉलो किया और मेरी भी सलाह है कि आप इसी तरीके से करोगे क्वेश्चन को। सर ट्रेजरी बिल तो पच्चीस हज़ार से कम का नहीं होगा बेटे, क्वेश्चन को चैलेंज नहीं करेंगे, ठीक है। अब उन्होंने कहा क्या कहा, यील्ड दिया है, तो यील्ड दिया है कितना परसेंट, सिक्स परसेंट। तो यील्ड निकालने का फॉर्मूला क्या है, मैंने आपको बताया था कि भाई रुपीज हंड्रेड माइनस एक्स, क्योंकि हमें इश्यू प्राइस निकालना है, डिवाइडेड बाय क्या एक्स, तभी तो यील्ड निकलेगा, इंटू हंड्रेड, क्योंकि ये पर एनम है, तो हुआ क्या होगा तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय नाइन्टी वन, ठीक, एनुलाइज कर लिया, ठीक है सर। अब ये हंड्रेड डिवाइड हो जाएगा, बात समझ में आ रही है, सिक्स परसेंट मतलब सिक्स है ये सिक्स, बात समझ में आ रही है ना, यहाँ सिक्स लिख दूँ, परसेंट का मतलब परसेंटेज को हट-, हटा देता हूँ, तो ये सिक्स आया। तो करेंगे क्या sir, six divided by hundred into ninety one divided by three sixty five, इतना मैथ्स तो आपको आता है, है ना, ये मल्टीप्लाई ये डिवाइड, सर ये डिवाइडेड होगी क्या हो जाएगा, multiply is equal to hundred minus x. बाप रे बाप, देखिए क्या आ रहा है, six by hundred into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ, तो सर ये आ गया zero point zero one four nine five eight nine x, यही तो निकाला था ना भाई, हंड्रेड माइनस एक्स, तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस वन कर दो, तो सर ये आ गया one point zero one four nine five eight nine x is equal to hundred, तो sir x is equal to निकल सकता है, यस, तो यहीं कर लूँ x is equal to hundred divided by one point zero one four nine five eight nine is equal to, 98.526। टाइम पास है, सीधा आपको समझ में आ रहा है। और ये क्वेश्चन मैंने सिक्योरिटी वैल्यूएशन में करवा रखा और कैसे करवाया था, ऐसे करवाया था। आईसीआई ने कहा let assume issue price be X, कर लो भाई, क्या फर्क पड़ता, ठीक। फॉर्मूले में जाना है ऐसा, लॉजिक हमको पता है, प्रेजेंट वैल्यू निकालना है यार, प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। तो ये क्वेश्चन था सर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले क्या? यस, बिना टाइम बर्बाद करे यहीं से हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये दूसरा क्वेश्चन आपके बुक का भी सेकंड ही क्वेश्चन होगा। This is question number 2, लिख दूं क्या है? Yes, this is question number 2। क्या लिखा है क्वेश्चन नंबर 2 में, ये देखते हैं। लिखा वंडरलैंड लिमिटेड, ठीक है भाई, has excess cash of rupees 20 lakhs, 20 lakh रुपया पड़ा है उनके पास। किन के पास? Wonderland limited, which it wants to invest in short term marketable security. ये नहीं बता रहा कि कहां पर शॉर्ट टर्म मार्केटेबल सिक्योरिटी में आपको इन्वेस्ट करना है। एक्सपेंसेस कितना है? 50,000। और जिस सिक्योरिटी में इन्वेस्ट कर रहे हो उससे एनुअल यील्ड कितना है? 9 पर, एनुअल लिखा है सबसे, एनुअल यील्ड 9%, ठीक है। तो company seeks your advice as to, ऐसा पीरियड बताइए कि इन्वेस्टमेंट से आप इनकम कमा ले, वो भी प्री टैक्स, अच्छा टैक्स का रेट नहीं दी, और कितना कम परसेंट? 5%। सर 5% पर एनम की नहीं भाई नहीं, पीरियड 3 महीने होगा तो भी चलेगा, 5% पर उस 3 महीने में हमें 5% की कमाई हो जानी चाहिए भाई। इट मीन्स हमें income in rupees, point number 1 क्या कर रहा है सबसे पहले पीरियड, कैलकुलेशन ऑफ पीरियड, और उस पीरियड में इनकम कितनी होनी चाहिए, इनकम शुड बी 20 लाख इंटू 5%।
सर एक लाख रुपए की तो ये इनकम होना चाहिए, एक लाख। सर इसके साथ क्या एक लाख रुपए की तो भाई कमाई होनी चाहिए आपकी, चाहे तीन महीने, छह महीने, छह महीने, सात महीने कोई, और फिफ्टी थाउजेंड जो एक्सपेंसेस है वो भी रिकवर होना चाहिए, कम से कम इतना करना, कमाना पड़ेगा। एक्सपेंसेस कितना, फिफ्टी थाउजेंड। तो टोटल हमें कमाई कितने की होना चाहिए, rupees one lakh fifty thousand we have to earn. सवाल ये है कि बीस लाख रुपए लगा के हमें कितने परसेंट यील्ड है, nine percent per annum, yield annual, annual लिखा है, तो कितने पीरियड में, मतलब सर करेंगे क्या, करेंगे कुछ नहीं बेटे। यील्ड था छः परसेंट पर एनम, इस बार हमें हंड्रेड माइनस यहाँ हम ये सब लेते थे, इस बार ये सब हमको पता है कितने की कमाई होनी चाहिए ये भी पता है। सवाल है कि हमें क्या निकालना, हमें ये पीरियड निकालना, पीरियड, ठीक, कितने पीरियड में, उसने एनुअल यील्ड नहीं बोला, बोले कितने पीरियड में हमारा कमाई होगी, तो एक्स ले लेना पीरियड को और कुछ नहीं करना। एक बार कोशिश करते इस क्वेश्चन को, लेट एज्यूम पीरियड बी एक्स, ठीक है जी, ठीक है सर। कमाई कितने की होनी चाहिए, रिटर्न निकाल लेते हैं सर, एक लाख रुपए पचास, एक लाख पचास हज़ार की कमाई होनी चाहिए। कितना लगा रहा है सर, बीस लाख इंटू कितना परसेंट यील्ड है सर, नाइन परसेंट। कितने दिन में, एक्स, और मंथ में निकाल लेते हैं, डेज में भी कर सकते हैं, पर आईसीएआई ने मंथ में कर रखा तो मैं मंथ में कर सकता हूँ, अल्टरनेटिव आप डेज में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। सर ये तो इंटू हो जाएगा बारह, यस, तो सर ऐसा कर लें, एक लाख पचास हज़ार इंटू बारह इज इक्वल टू बीस लाख इंटू नौ परसेंट, एक लाख अस्सी, एक लाख अस्सी हज़ार एक्स, तो एक्स इज इक्वल टू एक लाख पचास हज़ार इंटू बारह डिवाइडेड बाय एक लाख अस्सी हज़ार, टेन मंथ्स।
सर इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम 10 महीने तक पैसे लगाते हैं, 20 लाख रुपए जो खर्च कर रहे हैं वो 10 महीने तक करें, 10 महीने खर्च नहीं कर रहे, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, अगर हम 10 माह तक निवेश करें, इन्वेस्टमेंट करें, तो हमारी टोटल कमाई 1.5 लाख रुपए की होगी। उसमें 50,000 खर्च का भी रिकवर हो जाएगा और खर्च के अलावा भी हम 1 लाख रुपए की कमाई कर लेंगे। ठीक है, पॉइंट नंबर 1 था। पॉइंट नंबर 2 क्या बोल रहा, ऐसा पीरियड बताइए, फिर से पीरियड पूछा, for the company to break even its investment expenditure. वो बोल रहा है कि साहब हमें 1 लाख रुपए की कमाई नहीं चाहिए, हमें कुछ नहीं कमाना है, पर जितना खर्च हो रहा है 50,000 उतना तो रिकवर हो जाए। बताओ वो 50,000 कितने मंथ में रिकवर हो जाएगा? क्या CA final लेवल पे ये क्वेश्चन बार बार रिपीट क्वेश्चन हो रहा है? हाँ, जब पॉइंट नंबर 1 में पूछ लिया भैया 1.5 लाख रुपए, तो पॉइंट नंबर 2 में हम 1.5 लाख की जगह 50,000 लिख देंगे। बेवकूफ़ी वाली बात है, ऐसी ही है। तो सर करें क्या, बस कुछ नहीं, पीरियड को एक्स मानना है, बस 1,50,000 की जगह यहाँ कितना लिखना, 50,000 काम हो जाएगा। सर हम कर लेंगे, मैं जानता हूँ आप कर लोगे, पर मैं कर लूँ तो क्या गुनाह थोड़ी ना। Calculation of break even period, X कितना, 50,000, 20 लाख, 9% एक्स मंथ में ही कर लेते हैं। ठीक है भाई, इतने पीरियड में 20 लाख को इन्वेस्ट करके हमारी 50,000 की कमाई हो सकती है। ठीक है, तो सर ये आ जाएगा 50,000 इंटू बारह, सर एक लाख अस्सी हज़ार एक्स, तो एक्स इज इक्वल टू पचास हज़ार इंटू बारह डिवाइडेड बाय एक लाख अस्सी हज़ार, three point three three months That's it. तो ये क्वेश्चन था MONEY MARKET का, अच्छा क्वेश्चन था, पॉइंट नंबर, क्वेश्चन नंबर 2। चलिए आगे। यस, ओहो, अब क्वेश्चन किसका? अब है commercial paper. Z company limited issue commercial paper worth rupees 10 crore as per following details. Commercial paper के साथ भी सुनो, समस्या ये है, समस्या क्या कि इश्यू होते हैं डिस्काउंट पे, कोई शक की बात होनी ही नहीं चाहिए। फेस वैल्यू है 10 करोड़, इश्यू हो रहा है 16 जनवरी को और मैच्योरिटी डेट है 17 अप्रैल, तो डेज काउंट करना पड़ेगा, पड़ता, पर किस्मत अच्छी है कि नंबर ऑफ डेज दिया हुआ है, तो ज़्यादा दिमाग पर जोर मत लगाना। अगर सर नहीं दिया होता तो काउंट कर लेते। इंटरेस्ट का रेट है 12.04% per annum. What is the net amount received by company? Company को कितना रिसीव होगा इश्यू करने पे कॉमर्शियल पेपर? आ, मैंने आपको बताया था इस पे, क्योंकि एक कंपनी इश्यू करती है और वो भी डायरेक्ट इश्यू नहीं कर सकती, बीच में बैंक होते हैं, तो बैंक वाले को भाई, अ, कमीशन देना पड़ेगा। यस, मैंने ये भी बताया था रेटिंग चार्जेस अलग लगता है। यस, और मैंने आपको ये भी बताया था कि ये जो है ये अनसिक्योर्ड होते हैं, ठीक है ना सर, इसमें अनसिक्योर्ड वाली बात नहीं। वो बोले जो भी चार्जेस है ना, चाहे आपके स्टैंप ड्यूटी के, चाहे आपका, उम, क्या बोला था इसके अलावा कमीशन वगैरह, ब्रोकरेज वगैरह, बोले सब इग्नोर कर देना, ठीक है। तो नेट कितना मिलेगा, प्रेजेंट वैल्यू, इश्यू प्राइस ना यार, सीधा इश्यू प्राइस निकालना और कुछ नहीं करना। करे सर, यस। तो सर एक काम करते हैं, फिर तो डिस्काउंटिंग कर देते हैं, बात खत्म। Yes, calculation of net amount received by company on issue of commercial paper. CP लिखा तो मैं भी सीपी लिखूंगा, ठीक है। सबसे पहले फैक्टर लिख लेते हैं, डिस्काउंटिंग फैक्टर या इंटरेस्ट रेट ऐसा लिखते हैं, इंटरेस्ट फैक्टर लिखते हैं फॉर 91 days, 12.04 into 91 divide, मैं 365 ही लूँगा भाई, 365, क्योंकि ये परसेंटेज है डिवाइडेड बाय 100 प्लस 1, तो ये फैक्टर आ जाएगा। 12.04 in 12.04 into 91 divided by 365 divided by 100 plus 1, तो सर ये आ गया 1.03। सर पीएम में आप हमारे स्टडी मटेरियल में कैसे कर रखा है, ऐसे ही कर रखा है, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू वाले तरीके से कर रखा, हम भी वैसे ही करेंगे। एक्स लेके भी कर सकते हो, पर नहीं किया तो हम क्यों टाइम बर्बाद करें, और मेरे हिसाब से यही सही अच्छा है। ठीक है सर, तो इश्यू प्राइस कितना, 10 crore rupees ten C R divided one point zero three zero zero one seven five. Present value निकाल लेते हैं, 10 divided by one point zero three double zero one seven five, तो आंसर आ गया rupees nine point seven zero eight five seven C R. खत्म। तो सर ये क्वेश्चन कौन सा था? सर ये क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 3 हमारी क्लास का, कॉमर्शियल पेपर का क्वेश्चन था। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन करें कि यस ये लो, इसमें भी विच इज प्लानिंग, ठीक है ठीक है। एक्चुअली इफेक्टिव यील्ड मांगा है ना, तो पहले मैं आपको एक इफेक्टिव यील्ड वाला क्वेश्चन करवा दूँ ना तो वो ज़्यादा अच्छा है। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमारे क्लास का क्वेश्चन नंबर 4 रहेगा, ठीक है। इसी सीक्वेंस में आपको काम करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 4 बुक में मैं आपको इसी सीक्वेंस में क्वेश्चन डाल दूँगा, देखते हैं। पहले इफेक्टिव यील्ड वगैरह, हालाँकि इफेक्टिव यील्ड आपको आता है पर फिर भी यहाँ डिस्कस करेंगे। Money market instrument which face value है रुपीज 100, यील्ड दे रखा है ten percent, six percent, will mature in 45 days. You are required to calculate the current price of instrument, present value. First present value निकालना है तो इंटरेस्ट रेट ले लेते हैं।
Interest rate for 45 days. Six into 45 divided by 365 divided by 100 plus 1. Present value निकालने के लिए 45 डिवाइडेड बाय तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय 100 प्लस 1, तो सर ये आ गया one point double zero seven three nine seven चल जाएगा। तो अब आ जाएगा करंट प्राइस। कितने का इंस्ट्रूमेंट है? Hundred, one point double zero seven three nine seven. Rupees ninety nine point two six five seven. अब भाई मुझे जो ये तो ये तो आता है आपको, मुझे बात करना बॉन्ड इक्विवेलेंट यील्ड और इफेक्टिव यील्ड। बस इफेक्टिव का मतलब हम कंपाउंडिंग लेकर चलते हैं, मतलब सर पावर वाला फ्लेवर यूज होगा। इक्विवेलेंट मतलब हम मानते हैं कि सिंपल, ठीक है सर, समझा कर बताओ, क्या समझा कर बता रहा हूँ। पॉइंट नंबर टू, हालांकि बॉन्ड इक्विवेलेंट यील्ड पूछे ही क्यों है, ये तो छः परसेंट ही आना चाहिए। ये मैंने और कहाँ डिस्कस कर चुका हूँ ऑलरेडी सिक्योरिटी वैल्यूएशन में, पर यहाँ भी डिस्कशन कर रहा हूँ। बोलो बेटे कितना मिलेगा हमें? सौ रुपये, और हम लगाएंगे कितना? Ninety nine point two six five seven divided by कितना लगा रहे हैं? Ninety nine point two six five seven into hundred. पहले ये काम कर लीजिए, फिर इसको हम एनुअल करेंगे। Sir hundred minus ninety nine point two six five seven divided by ninety nine point two six five seven into hundred, तो सर ये आ गया zero point seven three nine seven percentage.
अब मुझे निकालना bond equivalent yield per annum, तो point seven three nine seven into कितना, ये फोर्टी फाइव डेज का है ना, तो तीन सौ पैंसठ divided by forty five, simple. और इंटू हंड्रेड तो है इसमें, तो point, point seven three nine seven into तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय पैंतालीस, तो अप्रोक्स सिक्स परसेंट पर एनम आएगा। उतना ही तो आएगा भाई, वही तो लिया है। This is bond equivalent yield, इसमें इस तरह से काम होगा, लेकिन बात कर रहा है bond effective yield, effective annual, effective शब्द आएगा ना तो काम कैसे होगा ये समझाने की कोशिश करो। इफेक्टिव यील्ड बोल दो, इफेक्टिव एनुअल रिटर्न बोल दीजिए। अब सुनना ध्यान से बेटे, काम कैसे होगा। इफेक्टिव से ही हम लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। मुझे निकालना बॉन्ड इफेक्टिव यील्ड। अब सुनना ध्यान से, ये तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन अब यहां हम फैक्टर लगाएंगे। Point seven three nine seven divided by hundred plus one, तो सर ये आ जाएगा one point zero zero seven three nine seven, और पावर में आ जाएगा three sixty five divided by forty five. बस यहाँ पावर यूज होगा, माइनस वन और फिर इंटू क्या कर देंगे, इंटू हंड्रेड। अंतर समझ में आ रहा है? जब बोलेगा इक्विवेलेंट यील्ड तो आपको सीधा सीधा मल्टीप्लाई करना, बोल बोलेगा इफेक्टिव शब्द आएगा तो पावर का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। और ये तो डर्टी पावर आता है आपको, one point double zero seven three nine seven. कितने बार स्क्वायर रूट करोगे? बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात दस ग्यारह बारह, minus one divided by forty five into three sixty five plus one, और फिर इंटू इक्वल टू कितने बार? बारह बार, एक दो तीन चार छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, फिर माइनस वन और into hundred, six point one six percent.
पर एनम। तो सर समझ में आया, थोड़ी सी बात बस आपको समझ में आ जाए, मेरा टेंशन खत्म। इफेक्टिव में कभी भी हम कंपाउंडिंग लेकर चलेंगे, अगर बॉन्ड इक्विवेलेंट यील्ड है तो सीधा सीधा हो जाएगा। ठीक है जी, ठीक है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाए क्या? हाँ सर बनाते हैं ये क्वेश्चन। चलो जी, ये क्वेश्चन इसमें इफेक्टिव वाली बात आएगी जो मैंने पिछला क्वेश्चन में समझाया था। जरा देखते क्या लिखा लिखा हुआ है साहब, from the following particular calculate the effective rate. समझ में आ जाना चाहिए, इफेक्टिव रेट दिया है, इफेक्टिव रेट निकालना है of interest per annum as well as the total cost of fund to Bhaskar limited. पहले तो इफेक्टिव रेट निकालिए और साथ में टोटल कॉस्ट भी निकालिए। इफेक्टिव रेट भी हम परसेंटेज में निकालेंगे और टोटल कॉस्ट भी percentage, which is planning a commercial paper issue. Issue price है 97550 और फेस वैल्यू है 1 लाख। यील्ड निकाल सकते हैं। यील्ड जो निकलेगी वो कितने महीने की निकलेगी? 3 महीने की। फिर उसको हम पर एनम बेसिस में निकालेंगे ना तो कंपाउंडिंग यूज करेंगे, बस मतलब पावर वाला फ्लेवर आ जाएगा, उसके साथ ये भी जोड़ देंगे तो टोटल कॉस्ट ऑफ फंड आ जाएगा। ठीक है, यस। तो सर सबसे पहले क्या करने जा रहे हैं, effective rate of interest, yield for 3 months, 1 lakh में रिडीम्ड होगा, फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूं मैं, माइनस 97550, डिवाइड किससे होगा भाई, 97550 इंटू क्या करोगे, 100, तो परसेंटेज में आ जाएगा 1 lakh minus nine seven five five zero divided by nine seven five five zero into hundred, तो ये आ गया सर 2.5115 परसेंटेज 3 मंथ का, तो इफेक्टिव रेट निकल जाएगा।
तो ये हो जाएगा one point zero two five one one five, power क्या हो जाएगा फोर, ट्वेल्व बाई थ्री मतलब फोर, माइनस वन कर देंगे और फिर इंटू क्या कर देंगे hundred, one point zero two five one one five into equal to into equal to minus one into hundred, तो सर ये आ गया ten point four three percent effective rate, this is per annum, ठीक है। और क्या निकलेगा, total cost of fund, total cost of fund. तो सबसे पहले ले लेते इफेक्टिव रेट 10.43%। इसके अलावा ब्रोकरेज 0.15% है थ्री में, तीन महीने का, तो 12 महीने का कितना। कॉमर्शियल पेपर है बेटे, ब्रोकरेज वगैरह लगेगा, मैं बात कर चुका हूँ। कितने महीने का है, तीन महीने का, तो 12 महीने का कितना। सर ये भी इफेक्टिव नहीं होगा बेटे, बेकार की बात है, कंपाउंडिंग का इफेक्ट थोड़ी ना आता है इस पे। सर कॉमर्शियल, अ, ब्रोकरेज के अलावा क्या रेटिंग चार्जेस, रेटिंग चार्जेस लगता है, मैं आपको पहले भी बता दिया, अनसिक्योर्ड होते हैं तो rating charges per annum basis पे ही दे रखा है और जनरली पर एनम ही लगता है। और रेटिंग चार्जेस कितना, पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। इसके अलावा स्टैंप ड्यूटी, जब जब भी कॉमर्शियल पेपर इस और स्टैंप ड्यूटी कितना, पॉइंट वन सेवन फाइव, तीन महीने का है तो बारह महीने का कितना sir, point seven zero percent. Total मार लेते हैं sir, ten point four three plus point six plus point five plus point seven, twelve point two three percent per annum. This is total cost of fund, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन है अगर देखा जाए तो। चले अगले क्वेश्चन पे। यस सर, चलो जी बचे हुए क्वेश्चन देखते हैं। उसमें से ये पहला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अच्छा है लेकिन seriously, A X Y limited is able to issue commercial paper, commercial paper issue करते रहे और फेस वैल्यू कमर्शियल पेपर की कितनी है, 50 लाख एवरी 4 मंथ, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 12.5% पर एनम। ठीक है, तो सर कमर्शियल पेपर इश्यू कितने में हो रहा है, तो अगर ये फेस वैल्यू तो इश्यू कितने में हो रहा है वो निकालना पड़ेगा। ठीक है, cost of placement of commercial paper, commercial paper issue करने के खर्चे भी है और खर्चे 2500 रुपये पर इश्यू। ठीक है जी, X Y, A X Y limited is required to maintain line of credit 1,50,000 in bank balance. एक कंडीशन है कमर्शियल पेपर इश्यू करने के लिए कि इन भाई साहब को, किसको, ए एक्स वाई लिमिटेड को बैंक में 1,50,000 रुपए बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा। हालांकि ये 4 साल बाद फ्री हो जाएगा, 4 महीने बाद सॉरी। टैक्स का रेट है 30%। What is the cost of fund after tax, आपको निकालना है cost of fund for commercial paper issue. Maturity of commercial paper is 4 month, maturity 4 month ही ले रखा है, मतलब हमें मंथ में काम करना है। सबसे पहले एक काम करते हैं, पैसा कितना आया, नेट पैसा कितना आया वो निकाल लेते हैं, नेट अमाउंट रिसीव्ड। तो चलो सर दिक्कत नहीं क्या, तो सबसे पहला काम हम करेंगे, क्योंकि यार देखो सीधी सी बात है, हमें कॉस्ट निकालना, कॉस्ट का मतलब क्या, कितना पैसा आया हाथ में और उस पर हमको कितना देना आफ्टर टैक्स। ठीक है, तो सर ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ये क्वेश्चन नंबर होगा आपके लिए 6। ठीक है सर, तो अभी यहाँ क्या लिखेंगे, नेट अमाउंट रिसीव्ड। तो सबसे पहले इश्यू प्राइस, पहले तो फोर मंथ डिस्काउंटिंग रेट ले लेते हैं यार, चलो पहला काम वही कर लेते हैं। हम ये मान के चल रहे हैं कि कभी भी डिस्काउंट पर इश्यू हो रहा है कॉमर्शियल पेपर, इसलिए मैं क्या करूँगा, मैं interest factor for four months ये निकालने की कोशिश करूँगा। कितना परसेंटेज है सर? Twelve point five into four by twelve divided by hundred plus one. Twelve point five into four by twelve divided by hundred plus one, one point zero four one six seven ले लेते हैं। ठीक है, ठीक है सर, अब काम हो सकता है। अब लिखेंगे issue price of commercial paper पचास लाख, इश्यू का डिस्काउंट पे one point zero four one six seven. आपके मालूम है स्टडी मटेरियल में बहुत सारे अल्टरनेटिव से क्वेश्चन बना रखा है। अगर आपके मन में जो जो भी आ रहा है, नहीं नहीं सर पचास लाख पे इंटरेस्ट लगेगा, तो वो भी एक अल्टरनेटिव प्रैक्टिस मैनुअल में स्टडी मटेरियल में डाल रखा है। ज़्यादा चिंता नहीं करते, मैं जैसे करवा रहा हूँ वैसे करते जाइए। हमें मालूम है इश्यू जो कमर्शियल पेपर इश्यू होगा वो डिस्काउंट पर होगा। तो पचास लाख divided by one point zero four one six seven, तो फोर्टी सेवन लाख, मतलब फोर्टी एट लैक्स ले लूँ रफली। मतलब सर दो लाख रुपए क्या है, दो लाख रुपए बेटे इंटरेस्ट का अमाउंट। इसका मतलब समझ रहे हैं ना कि आज फोर्टी एट लाख का इश्यू किया और चार महीने बाद हमें पचास लाख वापस करना पड़ेगा। फोर्टी एट लाख आया और पचास लाख जाएगा, दो लाख रुपए का इंटरेस्ट। पर फोर्टी एट लैक्स जरा सोच के देखते हैं, आज जब मैंने इश्यू किया तो क्या मेरे पास फोर्टी एट लैक्स जेब में आया? हाँ, लेकिन खर्च भी तो हुए, खर्च मान लो इसी में से करने। अच्छा सर, तो माइनस माइनस करना पड़ेगा। अब जो आया फोर्टी एट लैक्स सर, उसमें से कॉस्ट ऑफ प्लेसमेंट, यस वो माइनस करना पड़ेगा sir, minus cost of placement rupees two thousand five hundred. ये मेरा एक्सपेंसेस से गया पैसा, और इसके अलावा और मुझे कुछ बैलेंस भी मेंटेन करना पड़ेगा। हालांकि ये मेरा एक्सपेंसेस नहीं है, लेकिन 48 लैक्स जो आया उसमें से कुछ तो मुझे मेंटेन करना, वो बाद में मिलेगा। या फिर ये मान के चलो कॉमर्शियल पेपर मैंने इश्यू किया ना, 1.5 लाख तो मेरा जमा ही रहा सिक्योरिटी, वो इसको मैं हाथ में, तो नेट मेरे जेब में कितना आया यार, ये इंपॉर्टेंट है। माइनस, हालांकि ये पैसा वापस मिल जाएगा। Line of credit bank balance, ये तो आया ही नहीं। और सर इसके अलावा क्या है सर, ये बैंक बैलेंस पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का, हाँ ये एक लॉस है, लेकिन वो बाद में होना ना, मेरी बात समझ लो। मैं आज क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, बिल्कुल आराम से मैं ये निकालने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे जेब में आज कितना है जिसको मैं यूज कर सकता हूँ। मेरे जेब में आज, क्योंकि मेरे खर्च हो रहा है यार, एक तो 2 लाख रुपए इंटरेस्ट का खर्च हो रहा है, 2500 रुपए ये भी खर्च है, तो उसके बदले में मेरे जेब में आया कितना भाई, ये इंपॉर्टेंट है। और मेरे जेब में आया 48 लाख आ जाना चाहिए, मैं बहुत खुश था, लेकिन 2500 रुपये तो मुझे देना पड़ा। ये लो भाई 2500 पकड़ो, वो तो मेरा एक्सपेंसेस है। साथ में 1.5 लाख तो मुझे बैंक में मेंटेन कर, ये 1.5 लाख भी पकड़ लो, हालांकि ये बाद में मुझे मिल जाएगा, पर नेट मेरे जेब में कितना, वो तो वापस भी करना पड़ेगा ना भैया 1.5 लाख। बात समझने की कोशिश करना, जो 1.5 लाख मुझे वो मेरे जेब में थोड़ी रखने वाला हूँ, 4 माह बाद वापस भी करना पड़ेगा, तो वो तो मेरा है ही नहीं, 1.5 लाख को तो मैं हाथ भी नहीं लगा सकता, वो तो रखा हुआ बैंक में, और 4 माह बाद वहीं से निकाल के उनको ही दे दूंगा, ये मतलब ये मिला ही नहीं मुझे, सीधी सी बात। अच्छा सर, हाँ ये 1.5 लाख मेरा कॉस्ट नहीं है, मैं बोल रहा हूँ उनका पैसा, पर इस पे मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का लॉस हो रहा है। मतलब सर, मतलब सर अगर ये 1.5 लाख रुपए मुझे मिल जाते ना, तो सुनो इस पे मैं ब्याज कमा लेता, इंटरेस्ट कमा लेता, और कितना इंटरेस्ट कमा लेता, थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट नहीं भाई, कॉस्ट ऑफ फंड। आ, कुछ नहीं बोला है तो हमको क्या लेना पड़ेगा, ट्वेल्व। अगर बोल देता तो बहुत अच्छी बात थी, कुछ नहीं बोला तो कम से कम हम 12.5% इंटरेस्ट तो कमा लेते। मेरा तो कॉस्ट है ना यार, ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बोलो, जो बोलना बोलो, जबरदस्ती 1.5 लाख पे मुझे 12.5% का कॉस्ट अलग से पड़ रहा है। ठीक है सर, अभी क्या है, अभी 1.5 लाख रुपए माइनस करेंगे, नेट मेरे जेब में कितना आ रहा है ये देख लेते हैं।
Net amount received forty eight lakhs minus पच्चीस सौ माइनस एक लाख पचास हज़ार, भाई ज़्यादा हो गए तो। तो नेट आ रहा मेरे जेब में rupees forty six lakh forty seven thousand five hundred, ये नेट आ रहा है, ठीक। पर इसके लिए मुझे खर्च कौन-कौन से करने पड़े, नेट कॉस्ट। ऐसा फैक्टरिंग में हम किया करते थे, याद है फैक्टरिंग? याद कहाँ से होगा, फैक्टरिंग तो आपको है ही नहीं। नेट कॉस्ट क्या, कॉस्ट नेट क्या होना है, कॉस्ट ही लिखो पूरा, कॉस्ट ऑफ कॉमर्शियल पेपर। तो सर कौन-कौन से खर्चे करने पड़े इसके लिए? सर जी इसके लिए एक तो मुझे कॉस्ट ऑफ प्लेसमेंट पच्चीस सौ, सर ये तो काट तो लिया ना सर, काट तो लिया बेटे, काट कर मिनट आया, पर मेरा इसके पीछे जो पैसा आया ना उसके पीछे खर्च कितना हो गया। अच्छा सर, कॉस्ट ऑफ प्लेसमेंट एक तो पच्चीस सौ रुपये का ये खर्च हुआ, ठीक है सर, प्लस इंटरेस्ट का खर्च है, ओके, रुपीज टू लाख सर। और एक लाख पचास हज़ार के पीछे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का भी तो खर्च है, यस वो भी तो लेना चाहिए, प्लस अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एक लाख पचास हज़ार हमको मिल जाता, हमें बैंक में जमा नहीं करना पड़ता, तो उस पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट मान लो हम कमा लेते चार महीने का इंटरेस्ट।
तो एक लाख एक लाख पचास हज़ार का twelve point five percent into four by twelve, छः हज़ार दो सौ पचास ये। तो टोटल कॉस्ट कितना पड़ा? पच्चीस सौ प्लस दो लाख प्लस छः हज़ार दो सौ पचास, तो सर कॉस्ट पड़ रहा हमें दो लाख आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये खर्च। ये पैसा मेरे जेब से चला गया। कौन कौन सा पैसा? पच्चीस सौ रुपये खर्च हो गए, इंटरेस्ट के दो लाख रुपए भी खर्च हो गए और इसका छः हज़ार दो सौ पचास रुपये का भी लॉस। ये एक्चुअल मेरा कॉस्ट है सर। डेढ़ लाख भी तो अब डेढ़ लाख रुपए मेरा खर्च नहीं है, वो मुझे सिक्योरिटी डिपॉजिट के रूप में रखना पड़ा। वो डेढ़ लाख रुपए मुझे बाद में मिल गया, पर ये मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, ये तो मुझे वापस देना ही है, ठीक है ना। तो सीधी सीधी बात है, मुझे कॉस्ट ऑफ कॉमर्शियल पेपर निकालना है एक्चुअल में, cost of fund, cost of fund after tax निकालना है सर जी, ठीक है ना। तो ठीक है सर, निकाल सकते हैं आराम से। Cost of fund after tax, खर्च कितना है सर? दो लाख आठ हज़ार सात सौ पचास। आफ्टर टैक्स बोला तो वन माइनस टैक्स कर देते हैं, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। और कितना पैसा आया था सर? आया था four six four seven five double zero, four six four seven five double zero into hundred. Sir ये आ गया three point one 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 four four percentage पर। ये कितने महीने का है? चार महीने का, तो बारह महीने का कितना? तो ये आ गया nine point four three percent per annum. Effective पूछता तो मैं उसको समझ ही गया क्या करना होता। हमारे इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा है उस मैटर पे सर, मतलब इंस्टीट्यूट ने यहाँ खेल खेला है, हाँ ना भाई, और उन्होंने इसको कैसे कर रखा, मैं वो बताने का मेरा जिम्मेदारी है तो मैं बता देता हूँ। उन्होंने कॉस्ट ऑफ फंड आईसीएआई ने कैसे निकाल रखा, इन्होंने ऐसे निकाल रखा कि भाई आपका खर्चा cost of fund is equal to Two zero two five double zero, मतलब उन्होंने ये वाला ले रखा दोनों मिलाकर, ये और इंटरेस्ट का, और बोले इस पे होगा tax saving one minus point three. तो सर इन्होंने अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं लिया है कि छह हजार लिया है, पर उस पर टैक्स सेविंग्स कंसिडर नहीं किया, क्यों? मुझे ये समझ में नहीं आया। और अगर उनका ये एजम्पशन है कि दो twelve point five percent after tax है, तो भाई साहब फिर तो हम इस पे क्यों टैक्स सेविंग कर रहे हो, फिर ये तो दो लाख पे टैक्स सेविंग कर रहे हो। तो इस पे आपको टैक्स सेविंग्स लेना था, पर आप खुद सोचो ना, अगर मैं वो बैंक में पैसा जमा करता डेढ़ लाख, उस पे इंटरेस्ट मिलता मुझे, तो टैक्स भी तो लग जाता। आप टैक्स सेविंग्स कैसे, आप टैक्स को तो कंसीडर करना ही पड़ेगा आपको। पर कर चलो नहीं किया है तो मैं बता दूँ, मेरा काम है कि आपको पूरी स्थिति से अवगत करवाना कि आईसीएआई ने ऐसा कर रखा है। सर ये नोशनल मान रहा है, अ, मतलब आप कुछ भी बोल दो, four six four seven five double zero into hundred, तो two zero two five double zero into point seven plus छः हज़ार दो सौ पचास divided by four six four seven five double zero into hundred, तो ये आ गया three point one eight four five. और अगर आपको पर एनम निकालना तो three point one eight four five into twelve by four. तो भाई साहब इनके हिसाब से आंसर है nine point five five percent per annum, five five three ले सकते हो ये आईसीएआई के हिसाब से। ठीक है जी, मैंने बता दिया। सर ये क्वेश्चन हमको स्टडी मटेरियल में मिलेगा कि जी नहीं? ये क्वेश्चन आपको MONEY MARKET OPERATION करके एक चैप्टर है, प्रैक्टिस मैनुअल, वहाँ जाओगे आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। मैंने वहाँ से उठा लिया, वहाँ के सारे क्वेश्चंस करवा देता हूँ भाई। हमारे स्टडी मटेरियल में दो चार क्वेश्चन है, पर मैं चाहता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन हैं सब खत्म करते हैं। ठीक है, ठीक है सर। तो ये को-, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा था सर, और क्वेश्चंस कर ले, यस, और दो क्वेश्चन बाकी हैं, वो क्वेश्चन करते क्लास खत्म करेंगे। चलो जी, ये वाला क्वेश्चन बच्चा क्वेश्चन है, कुछ है नहीं इसमें, एक बार पढ़ते क्वेश्चन क्या है। M Limited has to make a payment, M Limited has to make a payment, payment करना है भाई इसको, और 30 जनवरी 2010 को 80 लाख रुपए का पेमेंट करना, 30 जनवरी 2010। पर साहब अभी सरप्लस है, सरप्लस। सर ये क्वेश्चन नंबर कौन सा कहलाना चाहिए, इसको 7 ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 7।
सर कोई एम लिमिटेड है? यस। इनको जो पेमेंट करना है वो पेमेंट अभी नहीं करना, अभी पैसे है भाई, पर पेमेंट आज से कुछ समय बाद, मतलब 30 जनवरी 2010 को पेमेंट करना। अभी 80 लाख रुपया हमारे पास पड़े हैं, क्या करोगे? और आज की डेट कौन सी है सर? आज की डेट है हमारी 31 अक्टूबर 2009। तो एक बार देख लें, ये लो सर, आज की डेट है कौन सी? 31 अक्टूबर 2009, और हमें पैसों की ज़रूरत है 30 जनवरी 2010, यहाँ पेमेंट करना। कितना रुपया रखा? 80 लाख। तो क्या करोगे बेटे, ये तो कोई भी बता देगा, इन्वेस्ट ही करोगे। 80 लाख रुपया रखा है, अभी पैसे की ज़रूरत है नहीं, तीन जितने भी महीने बाद है, जितने दिनों बाद है वो तब देखा जाएगा। 80 लाख का करे क्या? तो बोले हमने क्या किया, हमने डिसाइड किया कि हम इन्वेस्ट कर देंगे। And has decided to invest sufficient cash in a bank certificate of deposit. Certificate of deposit में जमा कर रहा है, सिंपल सी शॉर्ट टर्म के लिए होगा। यील्ड दे रखा 8% के हिसाब से और सिंपल इंटरेस्ट बेसिस, ठीक है। What is the amount to be invested now? ओहो, 80 लाख रुपए अभी पड़ा नहीं है हमारे पास, 80 लाख रुपए रखा नहीं है। सर कैसे पता लगा? मुझे यहां तो ऐसा लग रहा था कि 80 लाख रुपए रखा हुआ, यहां पता लग रहा कि साहब 80 लाख रखा नहीं है, हमें 30/1 को 80 लाख का पेमेंट करना है, तो आज इतना जमा करे कि 30/1 को 80 लाख रुपए हो जाए, ठीक है। वो यहां से अगर 80 लाख ही जमा करना होता तो यहां पूछ रहा what is the amount to be invested now, तो ऐसा क्यों पूछता, ठीक है। 80 लाख का पेमेंट करना है 30/1 को, तो आज कितना जमा करे कि सर प्रेजेंट वैल्यू ना सर, क्यों टाइम पास करो, दिन गिन लो बस कितने दिन के लिए जमा करना है। यस देख लेते हैं। तो अक्टूबर पूरा छोड़ देते हैं, नवंबर मतलब एवरेज ड्यू डेट में कोई भी एक डेट छोड़नी होती है तो पहले की छोड़ दो, तो मैं 31/10 को छोड़ देता हूँ, तो 30/9 तो 30 दिन हो गए और उसके बाद आ जाएगा, नहीं सर 30/9 नहीं 30/11 होता है यार, सॉरी गलती हो गई, 30/11 और ये हो गया 31/12, ठीक है। डेज कितने आएंगे देख लो सर, यहाँ का हो गया 30 डेज और सर यहाँ का हो गया 31 डेज और यहाँ का सर हो गया 30 डेज। इसको एक्सक्लूड किया, इसको इंक्लूड कर लिया, तो सर टोटल मिलाकर कितना हो गया 91 डेज। 91 डेज के लिए हमें इन्वेस्ट करना है, हो जाएगा। यस, तो अब क्या करते हैं, इंटरेस्ट फैक्टर निकाल रहे हैं। यस, आठ परसेंट, आठ into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ divided by hundred plus one, आठ into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ डिवाइडेड बाय हंड्रेड प्लस वन। तो सर ये आ गया one point zero one nine nine four five. तो बस what is the amount to be invested now, answer आ जाएगा amount to be invested now one point zero one nine nine four five. तो सर इन्वेस्टेड होगा अभी seventy eight lakh forty three five six zero point कुछ है, उसको मैं इग्नोर कर रहा हूँ। यहाँ थोड़ा सा मैं कर, it has surplus cash today, तो मुझे ऐसा लगा कि अस्सी लाख रुपया पड़ा, अस्सी लाख नहीं, जितना भी इन्वेस्टमेंट करना ना इतना पैसा है हमारे पास, ये लिखा हुआ, ठीक है, ठीक है सर। लास्ट क्वेश्चन करें आज की क्लास का, कुछ नहीं, ये खत्म हो गया इतना सा क्वेश्चन, ये तो सर कैलकुलेटर में हो जाएगा। हाँ ना यार, ये चैप्टर क्यों डाला मुझे समझ में नहीं आया, बस चलो ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट ले लेते हैं, this is the last question. हाँ जी, बस ये क्वेश्चन बाकी है और इसको डालना है यार क्वेश्चन नंबर एट, और ये बेहतरीन क्वेश्चन, it means जो हम MONEY MARKET OPERATION कर रहे हैं ना, उसमें सबसे अच्छा क्वेश्चन मुझे ये लगा। देखते क्या लिखा है, bank A enter into a repo for fourteen days. Repo के विषय में मैंने क्या समझाया था, रेपो रेट, रेपो रेट मतलब सर आरबीआई से हम उधार लेते हैं बस, पर यहाँ आरबीआई के अलावा दूसरी बैंक भी हो सकती है। रीपर्चेस ऑप्शन, इट मीन्स, सुना ध्यान से, कोई दूसरी बैंक जिससे मुझे उधार लेना है तो बदले में मैं उसको सिक्योरिटी दे दूँगा, अपने पास जो भी सिक्योरिटी है। और फिर मान लो फोर्टीन डेज के लिए उधार है, यहाँ फोर्टीन डेज है, तो फोर्टीन डेज बाद जब मैं पैसे वापस करूँगा तो वह सिक्योरिटी मेरे पास वापस आ जाएगी, दैट्स इट, और कुछ नहीं।
सिक्योरिटी मतलब सर गिरवी टाइप का, हाँ ऐसा समझ लो। तो bank A enter into a repo for 14 days with bank B, और बदले में जो आप गिरवी रखने वाले हो उसका नाम है 10% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स। मैं गिरवी बोल रहा हूँ। 2018 at the rate five पर five point six five percent for rupees eight crore. Sir कहना क्या चाहते हो? मेरे पास फेस वैल्यू है जिसकी 8 करोड़ रुपए, ऐसे बॉन्ड्स जिसका नाम है 10% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स, ऐसे बॉन्ड्स रखे मैं हूँ बैंक ए, और ऐसे बॉन्ड्स को मैं दे दूँगा, बदले में मेरे पास पैसे आ जाएँगे। और वो बॉन्ड्स कब मुझे वापस मिलेंगे? जब विथ इंटरेस्ट में दे दूँगा पैसा वापस 14 दिन बाद, तो वो बॉन्ड्स मुझे वापस मिल जाएँगे। उस बॉन्ड्स पे जो इंटरेस्ट है वो क्या है? 10%, नाम है 10%, मुझे 10% इंटरेस्ट मिलता है उस बॉन्ड्स पे। लेकिन जब मैं वो बॉन्ड्स गिरवी रखूँगा और मुझे जो लोन मिलेगा उस पर मुझे 10% ब्याज नहीं देना है, उस पर मुझे इंटरेस्ट देना है 5.65%। सर एक बार डायग्राम से समझाने की कोशिश कर सकते हो? Yes, this is bank A, ठीक है सर। और ये सर कौन सी बैंक है? बैंक बी। हमें क्या करना है सर? हमें लेना है लोन, कितने रुपए का नहीं मालूम, और आफ्टर 14 डेज हमको वापस कर देना है। इसको बोल सकते हो आप फर्स्ट लेग और इसको बोल सकते हो सेकंड लेग। ऐसा लिखा हुआ प्रैक्टिस में, हालाँकि कुछ है नहीं, मतलब ये रिपेमेंट होगा। यहाँ तक तो बात समझ में आ गई। Assuming that clean price rupees 99.42, कभी मैंने सिक्योरिटी वैल्यूएशन करके करवाया हूँ आपको, उसमें मैंने क्लीन प्राइस और dirty price, basic value of bonds, accrued interest, ये बहुत सारी बातें किया हूँ, पर भगवान ही जानता आपको याद है कि नहीं है। सर नहीं है ना सर, करवाओ, चलो मैं याद करवाऊंगा, चिंता ना करो। तो उन बॉन्ड्स का क्लीन प्राइस दिया है 99.42, इनिशियल मार्जिन है 2%। सर ये इनिशियल मार्जिन क्या है, मेरी जिम्मेदारी नहीं है। और डेज ऑफ एक्रूड इंटरेस्ट है 262 days. You are required to determine. सबसे पहले क्या निकालना है, डर्टी प्राइस।
सर एक बात पूछे, ये डर्टी प्राइस क्या होता है? बेटे एक बात बता रहा हूँ, जैसे मैं बॉन्ड्स खरीदता हूँ, बॉन्ड्स, ठीक है, तो क्या इंटरेस्ट मुझे डेली बेसिस पे मिलता है? मेरा पहला क्वेश्चन, इंटरेस्ट क्या मुझे डेली बेसिस पे मिलता है? हम डिबेंचर पढ़े हो सर, क्या डिबेंचर में आपको इंटरेस्ट डेली मिलता है कि छः छः माह में मिलता है? छः छः माह में। मैंने आज डिबेंचर खरीदा, मान लो, मान लो मैंने नब्बे रुपए का डिबेंचर खरीदा, इस पे इंटरेस्ट फेस वैल्यू सा है, खरीदा कितने में? नब्बे पे। इंटरेस्ट कब मिलेगा? छः महीने बाद। और एक दो तीन चार पाँच महीने हुए अभी मुझे इंटरेस्ट नहीं मिला, और पाँच महीने बाद मुझे किसी को बेचना है डिबेंचर, तो सो, बोल, बोलना बेटे सोच समझ के, नब्बे रुपए का ही बिकेगा कि कुछ इंटरेस्ट मिला के। This is most important. मेरा कहना क्या है सुनना ध्यान से, कि हमारे पास कोई बॉन्ड्स हैं सर, वो कब खरीदा था? वो खरीदा था मैंने यहाँ कहीं, कितने रुपए में? 99.42, कोई इंटरेस्ट इसमें जुड़ा नहीं है, ठीक। और मान के चलो एक साल में इंटरेस्ट मिलेगा, ओके, और मैं इंतजार कर रहा हूँ इंटरेस्ट मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, दिन बीतते गए और अभी कितना दिन पूरा हो चुका है, और अभी हो चुके हैं 262 डेज। पहला क्वेश्चन, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स हैं उसकी यहाँ वैल्यू 99.42 ही रहेगी कि बढ़ेगी? सिंपल सा क्वेश्चन, कोई मुझसे अगर बॉन्ड्स खरीदने आता है तो मैं उसे कितने में बेचूंगा? 99.42 या फिर 99.42 plus interest, plus interest, this is come interest. Sir come interest आपने कहाँ करवाया था? मैंने नहीं करवाया, अकाउंटिंग में पढ़ा होगा डिबेंचर में। ये क्या है? This is ex interest, excluding interest. पर अगर मुझे बेचना है, मुझे ये पैसा तो वसूल करना है और साथ में ये दो सौ बासठ दिन का इंटरेस्ट भी तो चाहिए। तो इन दोनों को अगर मैं मिला दूं एक्रूड इंटरेस्ट को, तो मिलाकर जो बोलूंगा, जो कम इंटरेस्ट प्राइस बोलूंगा, वही तो है डर्टी प्राइस। और अगर इंटरेस्ट अलग करके बोल रहा हूं तो वो है क्लीन प्राइस, और कुछ नहीं था। सर ये करवाया आपने? हाँ भाई करवाया हूं मैंने। तो सर यहाँ क्यों टाइम पास कर रहा है? सॉरी, इट मीन्स यहाँ का इंटरेस्ट मुझे जोड़ना पड़ेगा। दिस इज एक्रूड इंटरेस्ट दो सौ बासठ दिन का, तो वो डर्टी प्राइस हो जाएगी। तो पहले नंबर पे तो वही मांगा, तो पहला काम करें, यस मुझे निकालना है डर्टी प्राइस।
ये फॉर्मूला पहले भी आपका लिखा हुआ है, clean price plus accrued interest, that is 99.42 plus. Sir interest इस पे लगेगा कि नहीं बेटे, ये बॉन्ड्स है, ये कोई टी बिल नहीं है जिसका आप यील्ड निकाल के जोड़ दोगे। और बॉन्ड्स का फेस वैल्यू ना दिया तो हम क्या एज्यूम कर लेते हैं, सौ रुपये। ठीक है सर, तो सौ रुपये पे फेस वैल्यू सौ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से टेन परसेंट, टेन परसेंट कितने दिन का इंटरेस्ट, टू सिक्सटी टू। एक साल में कितना दिन होता, वैसे तो तीन सौ पैंसठ और मैं तीन सौ पैंसठ दिन ही लेता, मजबूरी है, बोले कंसीडर करो तीन सौ साठ दिन। ठीक है भाई, तो यहाँ डिवाइड किससे करेंगे, तीन सौ साठ से, तो आंसर आ जाएगा सौ इंटू दस परसेंट इंटू दो सौ बासठ डिवाइडेड बाई तीन सौ साठ plus ninety nine point four two, answer आ गया one zero six point six nine seven zero कर लेता हूँ। ठीक है, अब क्या मांग रहा है, रीपेमेंट एट मैच्योरिटी। भाई मैच्योरिटी पर आप कितना पैसा वापस करोगे चौदह दिन बाद। तो सवाल ये है कि आज कितना पैसा उधार लिया जा रहा है, जितना पैसा उधार लिया जा रहा है उसमें 5.6% इंटरेस्ट ऐड कर देंगे 14 डेज का और वापस कर देंगे, खत्म बात। सवाल है कि कितना पैसा उधार लिया जा रहा है। सर आठ करोड़, आठ करोड़ नहीं, आठ करोड़ की फेस वैल्यू के तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स है। मतलब यहाँ जो वैल्यू है सौ रुपए का, सौ रुपए फेस वैल्यू है और ये भी फेस वैल्यू है, तो यहाँ जो वैल्यू है वो सौ रुपये नहीं है, यहाँ कितना हो गया है एक सौ छः रुपये सत्तर पैसे। बात समझ में आ रही? इट मीन्स मुझे बॉन्ड्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, कौन सी डेट की, यहाँ की दो सौ बासठ, यहाँ की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ठीक है सर, क्योंकि दो सौ बासठ दिन हो गए हैं ना बेटे, तो मुझे सबसे पहले ये निकालना पड़ेगा कि हम कितना उधार ले रहे हैं, this is loan amount first leg, और फिर क्या निकालना, कितना रिपेमेंट कर रहा है सेकंड लेग। कुछ है नहीं है क्वेश्चन में। ठीक है सर, तो अब निकालना रीपेमेंट एट मैच्योरिटी। सबसे पहले क्या करेंगे, amount of first leg, that is loan amount, आठ करोड़ मतलब आठ सौ लाख। फेस वैल्यू तो फेस वैल्यू कितना सौ, पर अब कितना हो गया आज के दिन इस बॉन्ड्स की वैल्यू कितनी हो, एक सौ छः रुपये सत्तर पैसे। पर जितना वैल्यू है उतना पैसा हमें उधार नहीं मिलेगा। सामने वाला जो बैंक है वो मार्जिन अपने पास रखेगा, और मार्जिन कितना टू परसेंट, मतलब बॉन्ड का जितना वैल्यू है हमें जो उधार मिलेगा वो टू परसेंट कटने के बाद हमें नाइन्टी एट परसेंट ही पैसा उधार मिलेगा उन सिक्योरिटीज़ के बदले में, बॉन्ड्स के बदले में। देख लेते हैं, आठ सौ लाख डिवाइडेड बाय सौ इंटू एक सौ छः पॉइंट सेवन इंटू नाइन्टी एट परसेंट, तो सर हमें उधार मिलेगा rupees eight thirty six fifty two thousand eight hundred, बिल्कुल ठीक, ओके सर। और दूसरे में निकाल रहा है अमाउंट ऑफ सेकेंड लेग, इसी को आप क्या बोल रहे हो, रीपेमेंट एट मैच्योरिटी, ठीक है। तो बस ये तो आसान काम है यार सर। रुपीस एटी आठ सौ छत्तीस लाख eight crore thirty six lakh fifty two thousand eight hundred plus eight three six fifty two. Sir अब यहाँ फेस वैल्यू पे नहीं बेटे, अब तो उधार लिया उस पर इंटरेस्ट देना पड़ेगा ना। इंटू कितना परसेंटेज है उधार, six point five point six five percent, Five point six five percent और कितने दिनों का? फोर्टीन, और यहाँ तीन सौ साठ दिन लेना पड़ा इंटरेस्ट का। बस ख़त्म करते हैं। Eight three six fifty two five hundred, eight three six fifty two five hundred लिख दिया यार, एट हंड्रेड है ना, तभी मैं सोच रहा हूँ कहाँ गड़बड़ हो रहा। Eight three six fifty two eight hundred into five point six five percent into fourteen divided by three six zero plus eight three six fifty two eight hundred. तो फाइनल आंसर आ गया rupees eight three eight three six six zero four. तो ये क्वेश्चन था रेपो और रिवर्स रेपो वाला, हालाँकि रेपो का क्वेश्चन था, ठीक है सर। इसके अलावा, इसके अलावा कुछ नहीं, बहुत हो गया, और ज़्यादा ध्यान मत देना, एक दो बस कैलकुलेटर चलाकर देख लेना सर, बस कैलकुलेटर चलाना और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जितना किया सफिशिएंट। तो ये डाला था सिक्योरिटी वैल्यूएशन में, एक पेज में ख़त्म कर दिया था उन्होंने, ठीक है, दैट्स इट. मिलते हैं अगली क्लास, शायद एक आध थ्योरी हो सकता है, ठीक है जी, ओके सर।